नमस्कार देवी और सज्जनों एक दिन के अवकास के बाद एक बार फिर हम राजीव भाई को सुनने के लिए एकत्रित हुए हैं कल कुछ सुना सुना सा लगा कुछ खोया खोया सा लगा आपको भी लगा तो यह है राजीव भाई के शब्दों का उनके विचारों के सार्थक्ता और नशा नशा शराब का नहीं नसाब स्वस्तता की नशा अहम का नहीं नशा सभावना का तो ऐसे वागभट के दूत और भारत के सपूत स्री राजीव दिक्षित जिसे मैं अन्रोद करूँगा कि यो मंच पराएं और पुर्जोर तालियों के साथ उनका आप स्वागत करें पिछले साथ आठ दिनों में हमने जो कुछ भी सुना राजीव दिक्षित भाई से और जो कुछ भी हमने ग्रहन किया उसके कृतग्यता में हमारे पास व्यक्त करने के लिए शब्द नहीं है और नहीं ऐसा कोई उपहार है जो हमें भेट सरूप दे कर उस भहमूल्यता को हम आख सके इसलिए हम अपनी कृतग्यता हम अपना धन्यवाद उनको चंदन के फूलों के माला के सुगंद के साथ और शौल के उर्जा के साथ व्यक्त करना चाहेंगे मेरी गुजारी शेश्य शोबा का अंदास जी से कि वो राजी भाई को माला अर्पन करके स्वागत करें रमेश भाई लोड़ा शौल उड़ाकर उनको सम्मानित करेंगे पिछले साथ आठ दिनों से राजी भाई ने प्रकृति की बात की पंच तत्व की बात की तो चार तत्व राजी भाई हमको देते रहे हैं और जो पांचमा तत्व प्रित्वी है वो स्यू साब भवन के पधादिकारियों ने हमें वो प्रित्वी के रूप में इस परिसर के रूप में हमें दिया है मेरी गुजारिश है कि स्री रसिक भाई मंच पर आएं स्यू साब भवन के प्रेसिडंट स्रीशोबा कान जी उन्हें माला पेना कर स्वागत करेंगे और अबी बहुत सारी चीज़ें राजी भाई हमको बताएंगे उसके पश्चाद बहुत लंबा दौर चलेगा प्रशनो तरी का तो इसलिए हमने आप लोगों से गुजारिश किया कि एक परची में आप अपने सवाल लिखके राजी भाई तक पहुंचा दे और मैंने परची नहीं लिखिये लेकिन सवाल मैं छोड़के जाना चाहता हूँ कि लोग कहते हैं कि हसना एक औशधी है तो हसना अगर एक औशधी है तो निश्चित रूप से वागभट ने कहीं न कहीं किसी न किसी सूत्र में हसने के बारे में कहा होगा तो मैं चाहता हूँ कि राजी भाई इस पर हमें बताएं कि हसना चाहिए तो कैसे हसना चाहिए खाने से पहले या खाने के बाद जो कुछ भी है वो किरपया इसका बताएं ये सवाल है तो इस हसते खिलखलाते माहोल में मैं यह मंच समर्पित करता हूँ सिराजीव दिक्षित को आप से प्रदीब भाई ने बोल दिया है कि जो भी प्रशन है वो अगले एक गंटे में लिखकर मेरे पास पहुँचा दे मैं कोशिश करूँगा सभी का जवाब दू कुछ प्रशनाये हैं कुछ और आप भेज सकते हैं और आपको आज के बाद और प्रशन पूछने हो तो कभी भी पत्र लिखकर इमेल के द्वारा आप प्रशन कर सकते हैं मेरा नाम और पता हर किताब में बाहर है फुस्तक में से पता आप नोट कर सकते हैं इमेल है फोन है उस पर आप कभी भी प्रशन कर सकते हैं और चूंकि एक प्रशन आ गया है वहां मैं पहले बता दूँ क्योंकि वो थोड़ा विशे से हटकर है किसी ने पूछा है कि क्या आप इलाज भी करते हैं हां करता हूँ लेकिन बिना फीस के इलाज भी करता हूँ आप कभी इलाज की द्रश्टी से भी पूछना चाहें प्रशन तो कर सकते हैं ज्यादा कोशिश मैं आयुरुवेट से करता हूँ इलाज करने की और अगर मैं महसूस कर लेता हूँ की कॉम्प्लिकेशन कुछ जादा है तो थोड़ा होमियोपैथी की मदद लेता हूँ एलोपैथी को कभी भी टच नहीं करता अभी प्रदीप भाई ने जो प्रशन किया वहां से मैं शुरू करूँ बागवट्टी जी कहते हैं कि हमारे शरीर में कुछ वेग हैं वेग, गती, मूव्मेंट, स्पीड कुछ वेग है और उन वेगों के नाम है कुछ उनके बारे में उनका ये कहना है एक सूत्र है और उस पर पूरा अध्या है एकी सूत्र पर पूरा अध्या है वो ये कहते हैं कि जब ये वेग आएं शरीर में तो कभी भी नहीं रोकना चाहिए कभी भी रोकना नहीं चाहिए ऐसे कुछ वेग हमारे शरीर में है उन में से एक है हसी अगर आपको सहज रूप से हसी आ रही है तो बिलकुल मत रोकिए खूब जोर से खिल खिला कर हसी है अगर हसी आ रही है अब आप पूछेंगे ये हसी आती कैसे है ये जो हसी है इसके बारे में बागवट जी ने बहुत विस्तार से व्याख्या की है कि ये शरीर के अंदर कुछ रसों का प्रभाव है आज की भाषा में हम अगर कहें तो कुछ एंजाइम्स हैं और कुछ हार्मोन्स हैं जिनके चलते ही हसी आती है और ये एंजाइम्स और हार्मोन्स शरीर की अलग-अलग गरंतियों से उत्पन होते हैं जैसे हमारे शरीर में ये मस्तिश्क में एक पीनियल ग्लेंड है उसमें से जो रस उत्पन होता है मैं रस ही शब्द इस्तेमाल करूंगा हार्मोन्स और एंजाइम्स में कन्फ्यूजन हो जाता है तो पीनियल ग्लेंड में जो रस उत्पन होता है ये बहुत मदद करता है हसने में आप बुलेंगे जी हसते समय ये पैदा होता है हाँ लेकिन इसके बारे में बागवट्टी जी ये कहते हैं कि पहले ये रस पैदा होगा बाद में हसी आएगे ये रस कहां से पैदा होता है तो कहते हैं भावना से आपकी भावना है तो ये रस उत्पन होगा और ये सेकंड्स में होता है सेकंड्स के फ्रेक्शन में होता है कोई भावना आपकी ऐसी बनी रस उत्पन हुआ तुरंत आपने हस दिया तो वो कहते हसी आये तो कभी भी नहीं रोकना चाहिए लेकिन आगे का सूत्र है जो बहुत महत्तो का है जबरजस्ती कभी भी नहीं हसना चाहिए क्योंकि उस समय जो आप हसेंगे वो मेकेनिकल हसी होगी मेकेनिकल आप समझते हैं यांत्र की जिसमें रस नहीं होगा भाव नहीं होगा आप सिर्फ हसेंगे तो कहते हैं बिना भाव और बिना रस की जो हसी है वो शरीर को कोई लाब नहीं देगी अब मैं आता हूँ थोड़ा आपको समझ में आए इस द्रश्टी से आजकल भारत में बहुत जगें लाफिंग कलप्स चलते हैं आप भी हो सकता है जाते हों तो लाफिंग कलप्स में जो हसी है वो पूरी तरह से यांत्रिक है मेकेनिकल है वो कहते हैं मूँ फाड़ के हसो हाँ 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 इसमें न रस है न भाव है वो कहते हसते समय रस भी होना चाहिए भाव भी होना चाहिए हाँ ये जरूर है कि उस laughing club में आपको कोई जोक सुना कर हसाई जसी आती है या उन्होंने कोई acting की और उस पर आपको हसी आती है वो ठीक है आपको laughing club में किसी ने जोक सुनाया, मजाक किया, आपको हसी आई तो उसमें रस भी होगा, भाव भी होगा लेकिन ये मुँ खोल के हाहा हाहा करेंगे ना रस होगा ना भाव होगा तो इस से बचें क्योंकि इस से तकलीफ आएगी फिर बिना रस और बिना भाव की जब हसी आप हसेंगे तो पेट में दर्द होगा और पेट में दर्द होगा तो वो कोई तकलीफ की इस्तिती भी बना सकता है जैसे कई बार आपने सुना है हमारी नस पे नस चड़ गई बिना भाव और बिना रस की हसी में पेट की नस पे नस चड़ सकती है और वो चड़ गई तो डॉक्टर उतार नहीं पाता उसको फिर कहेगा जी ऑपरेशन करा लो कॉम्प्लिकेट हो गई है तो बिना रस और बिना भाव की हसी कभी भी ना हसें लेकिन रस और भाव के साथ हसी आ रही है तो बिल्कुल न रोकें जरूर हसें बात आपको इसपश्ट होई आपको स्वाभविक रूप से कोई द्रश्य देखकर कोई बात सुनकर किसी की क्रिया देखकर हसी आ रही है तो रोकना मत खूब हसना उसको और बिना भाव बिना रस बिना क्रिया के कोई हसी करने की कोशिश कभी आप करना मत वो कहते हैं कि सम में रहिए मद्धिमारगी बनिये हमेशा हर जगे वो कह रहे हैं मद्धिमारगी रहिए ना इस एक्स्ट्रीम पे जाईए ना उस एक्स्ट्रीम पे जाईए क्यों? तो वो कहते हैं कि भारत एक ऐसी भूमी है जो मद्धिमारगीयों की ही है भारत एक ऐसी भूमी है जो मद्य मारगियों की ही है आप ना इस एक्स्ट्रीम पे जा सकते हैं ना उधर अगर इसको आज की भाशा में कहूं ना ज्यादा लेफ्ट जाईए ना ज्यादा राइट रहिए सेंटर में रहिए बीच में रहिए और क्रश्न भगवान गीता में बार बार यही कह रहे हैं ना ज्यादा भोगी बनो ना ज्यादा त्यागी बनो मद्यमारगी रहो तो भारत में क्रश्न ने कहा और बागभट ने कहा या कभी श्री राम कहते हैं लक्षमन को यह सब भारत के तासीर और मौसम के हिसाब से कहा है आप जो है अगर यूरोप में है और अमेरिका में है तो आइधर लेफ्ट और आइधर राइट जाने के लिए छूट है भारत में नहीं तो इसलिए हसी के मामले में भूजन के मामले में क्रियाओं के मामले में किसी भी मामले में ना तो left जाईए बहुत ना तो right जाईए बीच में रहिए तो हसी के बारे में भी उनका यही है कि यांत्रिक हसी माने एकदम extreme left कभी भी मत करें और हसी को रोकिये भी मत वो extreme right बीच में रहिए आई तो हस लिए यह तो हमेशा नियम के रूप में है और यही नियम आगे भी है वो कहते हसी को रोकिये मत यह एक वेग है कभी भी मत रोकिये इसी तरह से दूसरा एक वेग है छीक कभी मत रोकिये इसको लेकिन जबरजस्ती छीकने की भी कोशिश मत करिये छीक आये तो रोकिये मत जबरजस्ती छीकने की कोशिश मत करिये जबरजस्ती कोशिश अगर करेंगे तो उन्होंने एक सूची दिया है बागवट जी ने कि 13-14 रोग आएंगे आपको अगर जबरजस्ती छीक लेंगे तो इसलिए छीक आ रही है सहज रूप से छीकिये रोकिये मत उसक उन रोगों की पूरी सूची है आप पढ़ सकते हैं पुस्तक इसी तरह से एक वेग है प्यास प्यास एक बहुत बड़ा वेग है बागवटी जी कहते हैं कि जब प्यास लग रही है पानी जरूर पीजिए रोकिये मत प्यास को लेकिन पीने का तरीका है वो ध्यान रखे सिप बहुत तेज प्यास लगे तो भी सिपसिप करके ही पीजिए जल्दी जल्दी पानी कभी भी पीने की कोशश मत करें और वो कहतें कि यह जल्दी पानी पीने का तरीका है ना इसमें से दो बीमारियां बहुत होंगी, एक जिसको आधुनिक भाषा में कहते हरनिया, बागवट जी ने उसको कहा है आंत का उतरना,ाज की भाषा में कहते हरनिया, और दूसरा एक भीमारी है एपेंडिसाइटेस, पानी को जल्दी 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 पीने में ये दो काम नायको स्वूरी पूर्वसिल की बीमारी विओगी प्रोस्टेटी भी प्राबलम आ सकते हैं इसलिए पानी हमेशा पीने का नियम ध्यान रखें सिफ शिफ लेकिन जब भी प्यास आए तो पानी पीजिए प्यास को रोकिये मत एक ही जगए उन्हों रहा है कि बिना प्यास के पानी पीजिए वो सबेरे का है उशा पान के पानी की जो बात उन्होंने कही है कि सबेरे का समय ब्रह्मु महूर्थ का समय ब्रह्मु महूर्थ हमेशा सूरियो दैसे डिड़ घंटे पहले का माना जाता है तो ब्रह्मु महूर्थ का समय जरूर पानी पीजिए बिना प्यास के, वही एक समय उन्होंने कहा है कि बिना प्यास के पानी पी सकते हैं, बाकि कभी भी पूरे दिन में उन्होंने कहा है कि प्यास लगे तो जरूर पानी पीजिए, बस नियम वो ही है कि खाने के तुरंद बाद मत पीजिए, अगर खाने के तुरंद बा इसको रोकिये मत नहीं तो क्या होगा प्यास रोकने से लगबग उन्होंने सूची बनाई यह 58 रोग हैं अगर प्यास रोकी आपने जब प्यास लगी है और आप नहीं पी रहे हैं पानी तो 58 रोग आएंगे इसलिए वो कहते हैं कि ये आप कभी मत करिये अच्छा दूसरी तरफ एक बात और कहते हैं कि उशा पान के समय को छोड़कर बाकी किसी भी समय में जबरजस्ती पानी पीएंगे तो भी तकलिफ आने वाली है हर जगे वो कहते हैं मत दिमारगी रहिए ना इधर जाईए ना जादा उधर जाए तो ये प्यास का ही वेग है ऐसे हां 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 आगे वो कह रहे हैं कि पानी जब भी पीना हूँ आपको तो हमेशा बैठके ही पीजिए खड़े खड़े पानी पीने को पूरी तरह से निशेद किया उन्हों ने हमेशा बैठके पानी पीजिए और बैठने के दो तरीके सबसे अच्छे हैं उकडू बैठना गाय का दूद निकालने वाले आसन में बैठना नहीं तो ऐसे बैठना जैसे मैं बैठा हूँ कुर्सी पर बैठके पानी पीना है तो मैंने आपको बता दिया ऐसे आलती पालती मारके कुरसी पर बैठ जाए ये फिर पीजे आगे का एक वो वेग को रोकने के लिए वो कहते हैं बहुत ही खतरनाक वेग है जिसको आपने रोका तो बहुत तकलीफ आएगे अब उसमें आप बहुत स जबरजस्ति रोकने की कोशिश की तो इसमें सबसे जादा रोग उन्होंने गिनाये हैं 103 रोग हैं अगर भूग को जबरजस्ति रोकने की कोशिश आपने की और वो कहते हैं पहला रोग शुरू होगा ऐसे लिटी से और आखरी जाएगा अंतड़ियों का कैंसर से इंटेस् और आगे कहते हैं कि शरीर के शुद्धी की क्रिया हैं और वो आगे कहते हैं कि शरीर शुद्धी होती है तो मन और चित्त दोनों शुद्धी होती है उसके साथ तो उपवास एक क्रिया है जो शरीर शुद्धी मन और चित तीनों की शुद्धी के लिए है लेकिन उसके लिए नियम है वो ये कहते हैं कि जब आपके शरीर में आपको ऐसा लगने लगे कि अतुरिक्त कुछ हो रहा है अतुरिक्त अतुरिक्त से मतलब मैं समझाता हूँ आप खाना खा रहे हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि जितनी जरूरत है उतना खा रहे है और कभी ऐसा लगने लगे कि जरूरत से ज़्यादा खाली आए हमको तुरंद महसूस हो जाएगा ये शरीर तुरंद बता देगा कि आज तो कुछ ज़्यादा ही खाली आ तो कहते हैं कि जब इस्थती ऐसी हो वो किसी भी कारण से हो आपको किसी चीज का स्वाद बहुत पसंद आ गया या किसी ने बहुत आग्रे पूरवक आपको खिला दिया या आप कुछ इस इस्थती में थे मूड आपका ऐसा था ध्यानी नहीं रहा बातें करतें करतें या खाना खा रहे हैं जादा चला गया ऐसी किसी भी स्थती में जब अत्रिक्त है तब आप उपवास के बारे में जरूर तै करिए मने आप उपवास करिए अब उन्होंने उपवास के नियम बताएं बहुत लंबा अध्याय है वह उसमें से जो तीन महत्तु के नियम बता देता हूं पहला नियम यह है कि कभी भी उपवास अगर करना है तो सब्ताह में मने साथ दिन होते हैं उसमें एक दिन का तो ठीक है वाले दिन नियमित रूप से समय समय पर बीच बीच में पानी पीते रहिए उ Secondly अच्छा नहीं है ने पानी पीत रहे बीच बीच में क्यों पुछ रहे वह कहते हैं कि आप भले उपवास करो लेकिन शरीर के पेट में जो अमल बनने की क्रिया है वो तो रुकने वाली नहीं है वो तो तभी रुकती है जब आप मर जाते हैं ये तो सतत अमल को रिलीज करता ही रहता है और पेट में जो अमल है वो नो हाइड्रोकलोरिक एसिड है खराब अमलों में उसकी गिंती मानी जाती है हाइड्रो कंट्रोल में हैं तो वो कहते हैं कि थोड़ा पानी पीते रहें तो यह जो HCL है यह डाइल्यूट होके पेशाप के रास्ते निकलता रहे तो हानी नहीं पहुँचाएगा और अगर आपने पानी नहीं पिया उकुवास में तो यह हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपकी अंतनियों को जला डालेगा आथों को जला डालेगा तब आप कोई गंभीर बीमारी के शिकार होंगे और तब आप शायद परिशान हो जाएं और आपकी बीमारी ठीक भी होने पाए क्योंकि बागवट्ट जी कहते हैं कि शरीर के किसी video का कोई पर्मणेंट डिमेज हो गया तो उसका रिपेरिंग क्ट पर एक बार डिमेज हुआ पर्मणेंट तो रिपेरिंग नहीं होता तो फिर आपको क्या होगा अलसरो गाप्याद्टिक अलसरों हो तो साथ दिन तीन समय का भोजन किया है साथ दिन मने छे दिन तो साथवे दिन आप एक दिन उपवास करिए लेकिन थोड़ा-थोड़ा पानी पीपी के उपवास करिए मतलब यह है दूसरे शब्दों में मैं कहूं निर्जला उपवास मत करिए अब हमारे यां कई जगे मैंने देखा दुर्गा माता का समय आएगा तो हम सब बहुत बार साथ दिन निर्जला उपवास करते हैं साथ दिन लगाता है वो तकलीफ देगा आपको आप करते हैं भक्ती भाव से बहुत अच्छा है लेकिन वो तकलीफ दे दे आपको शारी रिक आप सब ज़्यादातर उसी श्रणी के हैं इनके लिए उपवास अच्छा नहीं है ज़्यादा लंबा लेकिन जो मासाहारी खाना खाते हैं उनको लंबे उपवास करने ही चाहिए मासाहारी खाना खाते हैं उनको लंबे उपवास करने ही चाहिए शाकाहरी खाना खाते हैं उनको जादा लंबे उपवास अच्छे नहीं है अब ये उन्होंने लिख दिया मैंने इसको फिर अब्जर्ब करना शुरू किया प्रकरती में दो तरह के जानवर हैं आप जानते हैं कुछ हैं जो मासी ही खाएंगे हिंसा करके ही अपना पेट भरेंगे और कुछ हैं जो शाकाहरी है गाय जैसे है बकरी जैसे है भैस है बैल है चुडिया है ये सब शाकाहरी जीवों में गिंती होती है लेकिन शेर है चीता है लगडबगा है लोमडी है कुटा है ये ऐसे जीव हैं जो मास भी खाते हैं और कुछ तो मास ही खाते हैं जैसे सांप है बड़े से बड़ा सांप अजगर ले लो और छोटे से छोटा रसल स्वाइपर या करेत ले लो ये मास ही खाते हैं मेड़क को खाएंगे, छिपकली को खाएंगे, केचुओं को खाएंगे, कुछ ना कुछ ऐसे जीवों को खाएंगे, लेकिन ये बड़े पक्के हैं नियम के, बाग भटका सारा कुछ इन्हों नहीं सीखा है, हाँ, अजगर को मैंने बहुत अब्जर्व किया, वो एक बार खा खा लिया, वो कुछ भी खा लेगा, एक बड़ी से बड़ी बकरी को खा जाता है, हाँ, इतना खा लेता अजगर, बकरे को खा लेगा, लेकिन खा लिया, तो पंद्र दिन उपवास ही करेगा, पंद्र दिन उपवास करेगा, सोलवें दिन ही दुबारा खाएगा तो बाग परटी जी कहते हैं कि नियम यह है कि अगर आप मास खा रहे हैं किसी भी तरह का तो आप लंबे वास जरूर करें अब फिर कारण वही है वो यह कहते हैं कि यह जो मासाहरी लोग हैं इनका भोजन जो है यह शरीर के अंदर के जो हाइड्रोक्लोरिक एसिट को रिलीज करने वाली ग्रंतियां हैं इनको मंद करता है मास का जो पाचन है उसमें से जो कुछ भी आपके शरीर को मिलने वाला है वो आपके शरीर में एसिट रिलीज करने वाली जो ग्रंतियां हैं उनकी क्रिया को मंद करेगा तो कम निकलेगा तो वो लंबे उपवा ना करें और कोई कारण से आप कर रहे हैं तो ये उनकी बात ध्यान में रखें बीच बीच में पानी पीते रहें अब आप बोले जी पानी कैसा पिएं तो उस पानी के लिए 20-25 सूत्र लिखें जैसे लॉंग का पानी पिएं लंबे उकवास अगर आप कर रहे हैं तो लॉंग का पानी पिएं मूंग का पानी पिएं मूंग की दाल आप समझते हैं उसका पानी बनाना आप सब जानते हैं मूंग की दाल का पानी पिएं पानी में घी डालके पिएं यह बागवट्ट जी नहीं लिखा और किसी पानी में घी डाल के घी माने गाये का गी, भैस के गी का, कहीं भी उन्हों ऐए जिकर नहीं किया, एक ही जगे किया है, जो पहलवान हैं, गुषती लड़ रहें, वो भैस का गी खायें, बाकी लोगों के लिए भैस का गी नहीं हैं, गाये का गी. तो पानी में घी डाल के पिएं, पक्का पानी पिएं, पक्का पानी आप सब समझते हैं, उबाल के पानी बनाया हुआ, पक्का पानी बनाते समय, आप जानते हैं थोड़ा चूना भी डाला जाता है, तो चूने का पानी पिएं, ऐसे करकर के 23-24 सूत्र उनों ने लिखे हैं, वो लंबे उपवास करने वालों के लिए हैं माने आप मेंसे जहन धरम का पालन करने वाले लोग लंबे लंबे उपवास करते हैं तो उनके लिए हैं लेकिन एक जिए के बागवट्टी जी कह रहे हैं कि उपवास करने का सबसे अच्छा तरीका एक है अगर करना ही है तो आप लोग करते हैं बियासना करते हैं एक दिन खाना एक दिन उपवास वो कहते हैं इसको क्या कहते हैं एक दिन खाना एक दिन उपवास वर्शितफ यस माफ करिएगा गलत शब्द बोल दिया एक दिन खाना एक दिन खाना एक दिन उपवास एक दिन खाना एक दिन उपवास इसको बागवट जी सबसे अच्छा मानते हैं लगातार छे दिन खाना और एक दिन उपवास वो एधे ठीक है मजबूरी का का में आप कर लिजे लेकिन अगर आपको दिल से उपवास में उटरना ही है तो यह बहतर है एक दिन खाना एक दिन हो तो वो दिन में आदी हो जाएगा और शायद इसलिए जेन दर्शन में या जेन समाज में वर्शी तब करने वालों का बहुत महत तो है बड़ा सम्मान किया जाता है बहुत गाजे बाजे के साथ उनको मंच पर बिठाके मालाएं डालके वो शायद इसलिए है कि वो बहुत वेग्यानिक काम कुछ कर रहे है तो वो भूग के बारे में कह रहे हैं कि भूग का वेग जादा रोकना नहीं अगर आप मेहनत मौर मजदूरी कर रहे हैं तब तो कभी मत रोकना बागबटी जी कहत हैं कि जो खेत में काम करने वाले मजदूर हैं या किसान हैं उनके लिए उपवास नहीं है उनके लिए उपवास नहीं है जो सड़क पे गाड़ी खीच रहे हैं ठेला खीच रहे हैं उनके लिए उपवास नहीं है उपवास उनके लिए है जिनको शरीर श्रम जादा नहीं क करना उनके लिए मने आपके लिए मेरे लिए ज्यादा उकवास हाथ है मेहनत करने वालों को ज्यादा उकवास नहीं उनको तो जब भूख लगे तभी खाना खाने के लिए बोला है लेकिन वो कहते हैं कि खाने का समय तै कर लें तो भूख भी उसी के हिसाब से लगते हैं पहर का लंच जो है नाश्टे जैसा हो और रात का खाना तो बिलकुल या कम से कम शाम का खाना कम से कम हो वो में पहले दिन आपको दूसरे दिन बता चुक और एक वेक के बारे में उन्होंने कहा है जिसको रोकने की कोशिश कभी न करें जमहाई आना जमहाई समस्ते मूझ खो बागबटे जी ने जो का वो आपको देर में समझ में आएगा आधुनिक विग्यान जल्दी समझ में आ जाएगा ब्लड में ऑक्सिजन की मात्रा जब भी कम हो जाएगी जमहाई जरूर आएगे एक्स्ट्रा ऑक्सिजन लेने के लिए मूझ खोल कर आप जो है जमहाई लें होते हैं बहुत खतरनाक है कभी मत करें मूझ खोलिये पूरा क्योंकि आपके शरीर का आपको आदेश आ रहा है मूझ खोलिये भरपूर हवा अंदर भरिये तो यह अच्छा है और बच्चों को भी वैसे ही सिखाए इसमें कोई शरम करने की बात नहीं है क्योंकि यह प्रकर खराब है क्योंकि वायू को जाने से आप रोक रहें वो जमाई आ रही है जादा आकसीजन के लिए शरीर में शुद्वायू जादा जाए इसके लिए जमाई आ रही है और आपने मूपे हाथ रख लिया और फिर जमाई ले रहे यह बहुत खराब कभी मत करी मूझ खोल कर हां फिर एक बात वो यह कह रहे हैं यहां पर जैन दरशन की बात बहुत गहरा इसे समझ एक जगे कहते हैं कि आपसे ज़्यादा ग्यानी और आपसे ज़्यादा तपस्वी लोगों के नजदीक बैठे हैं तो दूर जाकर जमाई लेजें माने इसको मैं ऐसे समझाओं किसी महरास साप के पास बैठे हैं जो दोनों ही स्थिती में आप से ज्यादा तपस्वी भी है और ग्यानी भी है तो उनके पास बैठके जमाई कभी मत लीजे आप उड़ जाईए कहीं दूर कोने में चले जाईए हैं हाँ लेकिन वेग बंद हो तो उसके लिए फिर दूसरा है वो मजबूरी का है कि जेब से रूमाल निकालिए कोशिश करिए क्योंकि आपकी जमाई उनको तकलिफ करने वाली है कैंप जब यह तो आप जानतें प्रकरति का नियम है कि जितनी ऑक्सीजन लेंगे उतनी कारबंड़ योक्साइड तो निकलेगी नहीं तो इसपेस बनेगा नहीं ऑक्सीजन के लिए तो आपकी जो कच्रा वायू है वो महराजी को क्यों दे रहे हैं क्योंकि आपकी कारबंडा यॉक्साइड महराजी की तुल्ला में बहुत कच्रा है क्योंकि सब तरह के कुकर्म आप करते हैं तपस्य आपके जीवन में है नहीं जादा संयम आपके जीवन में है नहीं जादा और लोब लालच मद मोह काम क्रोध सब कुछ आप में भरा हुआ है और उनका जीवन बिलकुल इन सब कशायों से परे है तो उनके सामने जो आप कारबन डियोकसाइड इसलिए वो कहते हैं कि अपने से ग्यानी और तपस्वी लोगों के पास जब भी आप बैठे हों तो जमाई ना लें दूर जाके लें और कुछ मजबूरी हो जाए तो ये मैं जोड़ रहा हूँ बागबट जी ने नहीं कहा कि आप मुपे रूमाल तो कम से कम रख लें हाथ हाथ रखके जमाई महराजी के सामने ही लें ऐसा कहूं बाकी जीवन में लेने की आपको जरूरत ने अब एक और वेग है जिसको कभी न रोक है नहीं तो बहुत तकलिफ आईगी मूत्र का वेग मूत्र वेग कभी भी रोकने की कोशुश ना करें जब भी आपको ऐसा लग रहा है कि मूत्र आना ही चाहिए या शरीर सिगनल दे रहा तुरंत उस वेग को निकालिए और मैं अब आपको आदुनिक विज्ञान कहता हूं पहले बागबट जी की बात करें वो कहते हैं कि यह क्वारे विकार आपके शरीर में आएंगे अब मेने यह एक एक एक्सपरिमेंट मेरे उपर कभी किया था कि मैं मूत्र का वेग रोकूं फिर देख़ूं क्या होता है तो तुरंत मैंने महसूस किया कि शरीर पर दबाओ बढ गया डिए प्रशर बढ़ गया बष्क् sırीर के हर अब उनकी जिन्दगी में मैंने तब ही देखी है जब उनकी पेशाब रुख जाती है मूत्र रुख जाती है तो कुछ भी करो यह रिलीज करो क्योंकि यह रोकना ठीक नहीं है इसलिए मूत्र के वेक को नहीं रोकें इसमें हर तरह से दबाव शरीर पर पढ़ेगा सब तरह क अब आपके मन में एक प्रशना आ सकता है कि जी बार बार मूत्र आए तो हर दस मिनट में आए हर आदा गंटे में आए और एक दो बूंद आए फिर नहीं आए एक दो तो आप समझिए कि कोई बीमारी के शिकार है आप अगर खुल कर पूरा मूत्र आ रहा है तो कोई चिंत लें वो जो पंद्रे प्रतिशत वाला हिस्सा है ना वो यही है ऐसी इस्तिती में किसी विशेशगे की मदद लें और वो आपको मदद कर दे मूत्र को निकालने में तो बहुत अच्छा है दवा की मदद से आउशदी की मदद से यह बहुत आसान है बहुत संभव है बहुत आसान है बहुत संभव है अब थोड़ा आगे बढ़ें इसी तरह से वो कहते हैं मल का वेग कभी न रोकें मूत्र है मल मल का वेग कभी न रोकें अगर आपको ऐसा लग रहा है कि टॉइलेट जाने की इक्षा है तो जरूर जाइए सोचिए ही मत उसके बारे आप बोलेंगे जी कोई परिस्थिती ऐसी है मैं ऐसा मानता हूं कि अब ऐसी कोई परिस्थिती है नहीं ट्रेन में सभी जगें टॉइलेट रूम्स हैं हवाई जहाज में सभी जगें टॉइलेट रूम्स हैं आपके घर में तो है ही यहां जहां भी बैठे हैं वहां है हो सकता सड़क पर चलते समय तो सरकारों ने कई जगे बनाए है माने कोशिश करिए कि वो रोके नहीं उस वेक को आप अगर है ऐसी इक्षा तो जरूर जाएं जरूर जाएं फिर आप कहेंगे जी फिर वोई मूत्र वाली इस्तिति है बार बार टॉइलेट आती है तो तो बागबटे नहीं अगर एक दिन में दो बार आप जा रहें वो दो बार हो सकती है आपके शरीर के हिसाब से हो सकता है सुबह और शाम आप जाएं कोई लोगों को सुबह और दुपहर भी हो सकती है कोई लोगों को सुबह सुबह भी दो बार हो सकता है ऐसी इस्तिति तो वो कहते हैं दो शेशगी की मदद लीजे और उसको ठीक करें तो मल के वेग को ना रोकें मूत्र के वेग को ना रोकें जमही आ रही है तो ना रोकें हसी आ रही है तो ना रोकें प्यास लग रही है तो कभी भी अपने को ना रोकें इस तरह के उन्होंने कई वेग के वारे में कहा है ऐसे कि आप चाहें तो पढ़ लेना किताब में क्योंकि समय कम है हर बार मुझे यही लगता है कि क्या छोड़ू क्या बता हूं थोड़ा इससे आगे बढ़ें तो आपके जीवन के बारे में वो यह कह रहे हैं कि यह एक वेग ऐसा है जिसके बारे में साधू, संत और महंत साधू, संत, महंत, तपस्वी, तेजस्वी यह लोग ही हैं जो उस वेग को रोक सकते बाकी के लिए नहीं है वो जो साधू है, संत है, महंत हैं उनके लिए यह है कि वीर के वेग को रोके हैं और ग्रहस्ती जीवन चलाने वालों के लिए है कि वो कभी भी न रोके इस पर बागवट जी ने बहुत लंबी व्याख्या किये हैं साधू, संत, महंत, महरासा, ब्रह्मचारी, तेजस्वी, तपस्वी इस तरह के लोकों के लिए उन्होंने निर्देश किया है कि वो जरूर अपने वीर के वेग को रोकें और अगर नहीं रोक पाते हैं तो उनकी साधुता, उनकी सन्यासी होने की बात वो कमजोर पढ़ती ह और आप जैसे लोग जो ग्रहस्ती का जीवन जी रहे हैं, उनके लिए वीर के वेग को रोकना बहुत ही खतरनाक है, मने इसको उन्होंने काम वेग करके कहा है, काम वेग ग्रहस्त लोगों को कभी रोकना नहीं चाहिए और साधु संतों को हमेशा तपस्या करके उस पर कंट करने के लिए ही प्रयास करना चाहिए, तो साधु संतों का जो जीवन हैं, वो पूरा जीवन शायद इसी में चला जाए, तो भी वो कहते हैं कि निरर्थक नहीं है, अब क्यों उनको नहीं करना चाहिए, क्यों आपको करना चाहिए, ये विशलेशन में जाओंगा तो देर ज्यादा हो जाएगी आपको संकेत रूप में मैं आपसे कह रहा हूं कि वीरिका वेग काम का वेग वो कहते हैं सबसे खराब वेग है जो रोका तो आपके लिए और साधू संत महंतों के लिए कहते हैं कि अगर उन्हों ने नहीं रोका तो उनके लिए सबसे ज़्यादा खराавड तो उनका प्रयास पूरे जीवन बसा होना चायए जो उसको रोक आप उस प्रयास में ही उनकी दिन चरया, रितु चरया, आहर चरया साधू, संथ और महात्माओं से भिन्न है जो होनी ही चाहिए दोनों जगे भिन्नता है वो जान लेने के लिए आवश्शक है तो हम कहते हैं ना साधू, संथ और सन्यासियों के भोजन टीके-मसाले वाले ना हो एकदम सादगी पूर्ण हो जादा उसमें घी तेल जादा इस्तेमाल ना हो वगरा वगरा तो और आपके लिए बिलकुल उल्टा आपके भोजन में तीखे मिर्च मसाले हो तो चलेगा घी तेल बहुत जादा हो तो भी चलेगा तो ग्रहस्तियों के लिए जो जीवन है आहार चरिया दिन चरिया और रितु चरिया का और साधू सन्यासियों के लिए जो जीवन है दिन चरिया दोनों में बहुत अंतर है इस पर लंबा विशलेशन हो सकता है समय की कमी अब मैं आ जाता हूँ आपको जो कुछ मैंने अब तक कहा उसको जरा समराइज कर दो जो कुछ अब तक कहा छे सिनों में उसको थोड़ा समराइज कर दू और इतना समरी जरा ध्यान से आप सुन लीजे नहीं तो फिर से लिख लीजे एक बार लिख चुके हैं तो दुबारा भी लिख लीजे कोई उसमें नुकसान नहीं होगा हो सकता यादी हो जाए आपको क्योंकि बार बार कोई चीज लिखे न तो अच्छे से याद होती है सुनने से तो होती है उससे भी जादा याद होती है लिखने से हो सकता आपको लगे कि ये तो आपने बोल दिया है फिर भी मैं बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे आज पूरा बात समप करनी है फिर बाद में प्रशनों के लिए मैं जाओंगा। बिना डॉक्टर की मदद के अपने जिवन को चलाना उसके लिए उन्होंने जो कुछ कहा वो मैंने पिछले साथ दिन में अलग लग समय पर आपको बताया आज फिर उसको कह रहा हूं रिपीटिशन कर रहा हूं ताकि याद रहे तो सबसे पहला मुख्य नियम है आप जैसे ल वश्चक ने खाना खाने के बाद कभी भी पानी तुरंत ना पियें डेड़ घंटे के बाद पानी पियें एक्स्प्लेनेशन में पहले दे चुका हूं अगर आप चाहें तो फिर समझा देता हूं खाना खाते ही पेट में अगनी प्रदीप्त होती है उसको जठर अगनी कहते हैं जठर पेट का वो इस्थाने जहां काने अपना काम अच्छे से करेगी तो भोजन आपका अच्छे से पचेगा रस में बदलेगा और मैंने आपको क्रिया बताई थी कि पहले खाना जो है ना पेस्ट में बदलता है जैसे आप घुटी हुई खिचडी खाते हैं ना खिचडी वैसे खाना बनता है वो देड़ गंटे में बनता है फिर उसके बाद रस निकलता है और जब रस निकलेगा तब पानी की जरूरत है क्योंकि बिना पानी के रस नहीं बनता तो कहते हैं डेड़ गंटे के बाद पेट भरके पानी पिए ये सबसे जरूरी सबसे आवशक पहला नियम दूसरा नियम पानी कभी भी पिए तो घूट घूट भरके पिए ये मैं बहुत आवशक नियम मानता हूं सब के लिए आप जैसे लोगों के आप मैंसे थोड़ा अगर किसी को भी धीरज हो धैरे अपने जीवन में तो आप ये चालू कर दीजे पानी घूट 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 जितना कम से कम एक घूट में पानी पी सके हैं उतना और मुँ में गुमा गुमा के हैं ऐसे ऐसे करकर आप छे महीने बाद देखना छे महीने बाद आपके शरीर की पूरी बायो केमिस्ट्री बदल जाए सबसे पहली चीज़ जो आप महसूस करेंगे आप कहेंगे मैं पहले से जादा फ्रेश हो आप कहेंगे मैं पहले से जादा हलका हो गया मने वजन कम हो गया आप कहेंगे पहले से अच्छी नीद आ रही है आप कहेंगे पहले से अच्छा खाना हजम हो रहा है आप कहेंगे पहले से जादा मेरे दर्द कम हो गए जो घुटनों का कमर का कंदे का जगे जगे आप कहेंगे चक्कर आना बंद हो गए आप कहेंगे सुबह सुबह उठकर सिर का दर्द कम हो गया ऐसी पचासियों बातें आप खुद कहेंगे छे महीने के बाद आप करिए इसक 40 किलो का था एक सवा साल से घूट-घूट पानी पी रहा है अभी 70 किलो का है कोई आसन नहीं करता कोई प्राणाय हम नहीं करता जिम में नहीं जाता कोई exercise साइज नहीं करता क्योंकि उसको फुरसत भी नहीं है आईटी कंपनी में काम करता है लेकिन ना जरूर करता पानी जब भी पिएगा घूट-घूट पिएगा खाने के डेड़ घंटे बाद ही पिएगा यह अद्वुत है इस नियम को मैंने हजारों लोगों पर करके देखा है एकदम एक्सिलेंट रिजल्ट हैं कई बार तो चमतकारिक रिजल्ट हैं और कारण उसका क्या है कारण उसका एक ही है कि घूट-घूट पानी पीने से ज्यादा लार पेट में जाती है पेट को हमेशा लार की जरूरत है क्योंकि यहां एसिड बन रहा है एसिड खाने के समय में जो निकले तो खाना पचे खाने के आगे पीछे जो एसिड निकलता है वो डाइल्यूट होना ही चाहिए नहीं तो वो पूरे रक्त में जाकर उसकी एसिडिटी बढ़ा देता है और वही एसिडिटी है जो आपको हर्ट अटेक लाती है कार्डियक अरेस्ट की तरफ ले ज थोटी सी गलती जिंदगी में आपको सबसे भारी पड़ेगे ठीक है तो पहला नियम मैंने आपके लिए कि पानी खाने के डेड़ गंटे बाद पीना हमेशा पानी घूट घूट बरके गुमा घुमा के पीना है सुबह का पानी हो या दुपहर का शाम का जब भी पीए यह अच्छा नहीं है आपके लिए अच्छा नहीं आपको पानी हमेशा पीना है तो शरीर के नजदीक रखके ही पानी पीए हमारे भारत में मैं आपको एक बात ऐसी कहता हूं जो थोड़ी सी हटकर है लेकिन आपको समझाने में मदद करें भारत में हजारों साल की जो सब् गिलास नहीं है यह गिलास जो है ना विदेशी है गिलास भारत का नहीं है यह गिलास जो है ना यूरोप से आया और यूरोप में पुर्तगाल से आया यह पुर्तगाली जब हमारे देश में घुस गए तब से गिलास में हम फस गए गिलास अपना नहीं है लोटा है लोटा लोटा और गिलास का अंतरा लोटा है और लोटा कभी भी एक रेखिये नहीं होता वो ऐसे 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 होता है तो बागवटी जी कहते हैं कि जो बरतन एक रेखी है उनका त्याज जिकरें वो है नहीं अच्छे काम के नहीं है तो गिलास का पानी पीना अच्छा नहीं माना जाता तो लोटे का पानी पीना अच्छा माना जाता अब आप बोलेंगे जी क्या फरक है, फरक सीधा सा है, पानी के बारे में मैं बता चुका हूँ, पानी को जहां धारन किया जाए, वैसे गुण उसमें आते हैं, पानी अपने गुण कुछ नहीं है, जहां दे दो वो ही गुण हो जाते हैं, दही में मिला दो तो छाच में बन वो दही का गुण ले लेगा, पानी खतम हो गया, दूद में मिलाया तो दूद का गुण, तो लोटे में पानी जो रखा तो पात्र का गुण आएगा, लोटे का, अब लोटे का गुण क्या लोटा गोल है ना, गोल है ना, और आप थोड़ा गणित अगर समझते हैं और व होता है हर गोल चीज का चूंकि सर्फेस एरिया कम है इसलिए सर्फेस टेंशन कम है इसको हिंदी में प्रश्ट तनाव कहते हैं हर गोल चीज का सर्फेस एरिया कम है तो सर्फेस टेंशन कम है और सर्फेस टेंशन कम है तो जो पानी उसमें है उसका भी सर्फेस टेंशन कम है त तो बहुत तकलिफ करने वाला है सर्फिस टेंशन बढ़ी हुई कोई भी चीज आप खाएंगे तो तकलिफ करने वाली है क्योंकि उसमें शरीर को तकलिफ देने वाला एक्स्ट्रा प्रेशर आता है तो गिलास का पानी और लोटे के पानी में जमीन आस्मान का अंतर इसी तरह से कुए का पानी कुए गोल है ना सबसे अच्छा ये सारे सादूसंद कुए का ही पानी पीते हैं आप जानते हैं ना मिले तो बिहार कर जाते हैं जहां कुए मिलेगा वहाँ पिएंगे देखा है ना आपने सादूसंद वो कुए का पानी उनके लिए सरवश्रेष्ट है क्योंकि कुए गोल है कुए की सरकंफरेंस कम है और सर्फिस एरिया कम है इसलिए सर्फिस टेंशन कम है और सर्फिस टेंशन कम होने से क्या होता है पानी का एक गुण बहुत लंबे समय तक जीवी तरह पानी का सबसे बड़ा गुण है सफाई करना अब आपके लिए वो गुण कैसे काम में आ रहा है वो जरह देखिए आपकी बड़ी आथ है और छोटी आथ है आप जानते हैं कि उसमें मेंब्रेन है कचरा उसी में जाके फसता है तो इसको निकाल निकालके बाहर लाना पड़ता है यह तभी संभव है जब सर्फिस टेंशन कम बाला पानी आप पी रहे हैं तो अगर सर्फिस टेंशन बढ़ा हुआ पानी है तो ये कचरा बाहर नहीं निकालेगा मैं इसको एक दूसरे तरह से समझाता हूं कॉम्प्लिकेशन है लेकिन सरल समझा रहा हूं आप एक तो जैसे दूद आपने अपलाई किया दूद ने इस त्वचा के सर्फिस टेंशन को कम कर दिया क्योंकि जो वस्तू का जो गुण है दूसरे पर लगाओ तो वैसा ही आएगा तो यहां दूद ने सर्फिस टेंशन कम किया तो त्वचा थोड़ी सी खुल गई और त्वचा खुली तो अंदर का कच्रा बाहर निकल गया यही क्रिया पानी करता है पेट में यही सेम आपने पेट में पानी डाला बड़ी आथ और छोटी आथ का सर्फिस टेंशन इसने कम कर दिया तो बड़ी आथ और छोटी आथ थोड़ी खुल गई और खुली तो सार मूल व्याद बवासीर बगंदर सब करेगा है इसलिए शर्फ कम वाला ही पानी पीना लोटे का पानी सबसे सबसे अच्छा माना जाता है गोल कोई भी वस्तु आपके घर में है उसमें रखा हुआ पानी पीना सबसे अच्छा माना जाता है तो गोल कुए का पानी है तो बहुत अच्छा है गोल तालाब का पानी हो तालाब भी गोल होते है ना तो गोल तालाब का पानी बहुत अच्छ क्योंकि नदी में गोल कुछ भी नहीं है वो लंबी है तो वहां का पानी हमेशा हाई सर्फिस टेंचन वाला है और नदी से ज़्यादा खराब समुद्र का और सबसे अच्छा पानी लोटे का लोटे जैसी कोई भी गोल चीज है तो अच्छा अब आप इसको प्रकरती में भी महसूस करेंगे बारिश का पानी गोल होके नीचे आता है मने बूदें सब गोल है क्योंकि उनका सर्फिस टेंचन हमेशा कम है तो यह विशलेशन लंबा चला जाएगा लेकिन मैंने यहां जो आपको याद दिला दिया वो यह कि पानी पी रहे हैं तो गिलास में ना लाखों कारीगहों की जिंदगी खतम हो गई जो लोटे बनाते थे मैं खतम हो गए के नई कसेरे खतम हो गए Bahizon घा ओठी में कसेरा सब्यों समस्थे ओठोट के लोटा बनाने वाले आदमी को कसेरा कहते फिशले क्हां से के लोटे बनाते थे सम मर घएए विचारे हमारे गि लाएं गिलास थोड़े कम करें पानी लोटे का बहुत अच्छा आगे बढ़ें पानी कभी भी खड़े होके ना पिए यह मैंने पहले बता दिया है फिर रिपीट कर रहा हूं हमेशा बैठ के पिए फिर उसके आगे का एक सूत्र है कि ठंडा पानी कभी न पिए और इस ठंड पानी का सर्फेस टेंशन बड़ा हुआ होता है और हर गुंगुने पानी का सर्फेस टेंशन कम होता है और कम सर्फेस टेंशन का ही पानी आपको पीना है इसलिए ठंडा पानी न पिए एक विशलेशन मैं पहले दे चुका हूं कि पानी जैसे ही आप ठंडा पिएंगे उसक पानी को गरम करेगा तो अत्रिक तूर्जा लगेगी उसको और वो बलड मैं से ही आएगी तो सारा बलड पीट की तरफ दोडेगा और बार-बार आप थंडा पानी पी रहे हैं दिन में 8-10 बार तो हर बार blood को पेट में भागना ही पड़ेगा तो brain को blood कम होगा hurt को blood कम होगा organs को blood कम होगा तो वो कमजोरी आने ही वाली है और heart attack आ सकता है brain hemorrhage हो सकता है क्योंकि कोई भी organ को blood कभी भी कम नहीं पड़ना चाहिए तभी आप दुरुस्त रहने वाले है इसलिए ठंडा पानी गलती से भी ना पिए तो हमेशा कैसा पानी पिए गुन गुना पिए एक समय के लिए बागवट जी ने कहा है कि जब बहुत तेज गर्मी पड़ती हो आपके यहां तो पड़ती है मार्च अप्रेल मई जून तो वो कहते हैं कि मिट्टी के घड़े का पानी पिए मिट्टी के घड़े के पानी को गुन गुना करने की जरूरत उतनी नहीं है क्योंकि मिट्टी से ज़्यादा शुद्ध पानी को करने वाली दूसरी कोई वस्तु दुनिया में नहीं तो ये अब थोड़ा आगे चलें आगे चलें वो ये कि खाना जब भी खाएं आपके लिए नियम है standing position मने खड़े होके कभी न खाएं हमेशा बैठ के खाएं बैठने की इस्तिती ये सबसे अच्छी है कुरसी पे भी अगर मजबूरी में बैठ रहे हैं तो इसी इस्तिती में बैठ के खाना नहीं तो जमीन पे तो बहुत ही अच्छा है फिर उसके बाद एक नियम जो आपको जरूर पालन करना चाहिए बहुत आवश्यक है आपके लिए कि दो विरोधी वस्तुएं साथ में कभी न खाएं आप जेन हैं तो आपको तो सब अच्छे से समस्ता भक्ष और अभक्ष का ग्यान सभी सादू महराज देते हैं सादवी जी देते हैं दूसरे लोगों के लिए कह दूँ दूद और दही साथ में नहीं खा सकते हैं विपरीत हैं हाला कि दूद से ही दही बनता है लेकिन दूद और दही की प्रकरती एकदम अलग है दूद कुछ और काम करता है दही बिलकुल अलग काम तो दूद दही साथ में न खाएं दूद और दही उपयोग है वो साथ में नहीं एक इसी तरह से शहद और घी आपके लिए बिलकुल वर्जित है आप बिलकुल साथ में ना खाएं शहद अलग खाएं घी अलग खाएं शहद ना खाएं तो भी चलेगा गुड़ खाएं अच्छा ये बड़ी विचित रिस्तिती है उसमें जरूर घी मिलाके खाएं तो गुड़ घी चलता है शहद घी नहीं कभी भी इसी तरह का एक नियम है कि जैक फ्रूट माने फनस कटहल दूद के साथ सबसे खतरनाक है और मैंने का खटे फल जितने भी हैं संत्रा है मुसम्मी है वगरा वगरा ये दूद के साथ बिलक आवला ये जरूर दूद के साथ खाएं इसके आगे का एक नियम है वो दूदल वाला एक नियम तो बताई दिया दूदल और दही ना खाएं और मजबूरी है कोई खाने की तो दही को गरम करें माने बगा रहें तासीर उसकी गरम करें फिर आप खाएं नहीं तो नहीं अच्छा है दुईदल खा रहे हैं तो एक डिड़ घंटे बाद दही खाएं चाच अगर खा रहे हैं दुईदल के साथ तो एकाद घंटे के बाद पी लें और अगर पीनी ही है तुरंत प्यास नहीं रुक रही है तो चाच को बगा रहें मनें उसमें अजवाइन हो थोड़ा जीरा हो हींग हो उसका च्छोंक लगाएं तो उसकी तासीर बदलती है तो आप ले सकते हैं और इसके आगे का एक नियम कि सुबह का खाना साड़े नौ दस बज़े तक क्योंकि उस समय जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीव रहें और शाम का खाना पांच-छे बज़े तक यह मैंने आपके हिसाब से कैलकुलेशन किया बागवट जी ने का इसमें जलवायू का मौसम का ध्यान रखना है तो आपके हिसाब से माने आप चिन्नई में हैं तो नौ साड़े नौ दस बज़े तक भरपेट खाना खाएं शाम को पांच-छे बज़े तक भरपेट खाएं तो कहते हैं चना और गुड़ खाएं शेंग दाना और गुड़ मने मुंगफली और गुड़ खाएं मने उस समय आप चिक्की खाएं क्योंकि गुड़ और चना गुड़ और मुंगफली उसमें हैं दुपहर को अगर भूख लग रही है चिक्की आप चाहें तो अच्छी भी खा सकते हैं माने जादा भी खा सकते हैं बस एक ही तकलीफ ध्यान में रखें कि जब चिक्की और गुड़ जादा हो जाए तो थोड़ी सोट चाट लें या थोड़ी सोट खा लें तो उसका जो तासीर है वो तुरंद बदल जाता नहीं तो जादा चिक्की खा ली तो नाक से खून ना आये थोड़ी सोट या अदरक सोट इस्तेमाल करते हैं तो सोट नहीं तो अदरक उसके साथ ले फिर आगे बागबट जी कहते हैं कि आपके भोजन का आपके जो वातावरण से बहुत रिश्टा है आप जिस वातावरण में रहे रहे हैं उसका ध्यान हमेशा रख लिए तो निश्चत्रूप से चिन्नई के आसपास किसी खेत में गेहू अच्छा होगा नहीं कोशिश करेंगे तो तब अच्छा होगा जब ठंड बढ़ जाए क्योंकि गेहूं ठंड की फसल है गर्मी की ने गर्मी की फसल जो है वो चावल है धान है चावल है बाजरा बहुत गर्मी की फसल है ये राजिस्थान में रहने वाले सब लोग जानते हैं कितनी गर्मी है राजिस्थान में और वहीं बाजरा सबसे अच्छा होता है कच्छ में सौरा आशत्रों में कितनी गर्मी है बाजरा सबसे अच्छा वही होता है तो गर्मी की जो फसले हैं वो धान है, बाजरा है और जो है, जवारी है जवारी है आप समझें जवार जवार, तो ये सब आपके लिए अच्छे हैं, यहाँ चिन्नई में आप रहते हैं न जुआर की रोटी खाएं बाजरे की रोटी खाएं गेहूं की कम ना खाएं तो भी चलेगा जो यहां हो रहा है वो ज़्यादा खाएं अब आप बोलेंगे गर्मी में भी बाजरे की रोटी खाएं ना खाएं क्योंकि बाजरा वैसे तो गरम है लेकिन गर्मी में भी खाना है मानलो आपको स्वाद है छूट नहीं रहा है जगे छूट गई यह स्वाद नहीं छूटता मन हमारा अभी भी राजिस्थान में हैं या कच्छ में हैं या सौराष्ट में कुछ मजबूरी है कि हम यहां रह रहे हैं अगर यह मजबूरी खतम हो जाए तो आप सब भागेंगे यहां से मजबूरी कैसी कच्छ में सोराष्ट में इतना ही पैसा आ जाए तो आप सब चले जाएंगे क्योंकि मन जो है न छूटता नहीं है इस्थान से लगा रहता है स्वाद मन के साथ जुड़ा हुआ तो स्वाद के लिए यह अगर बाजरा खाना चाहते हैं तो बिना गुड के ना खाएं यहां पर चिन नहीं में गुड और घी के साथ बाजरे की रोटी आप खा सकते हैं गोड़ और घी के साथ जवारी की रोटी आप खा सकते हैं, ज्यादा आप खाएं तो चावल आपके लिए धान जो यहां होता है, वो सबसे अच्छा है, तो तासीर ध्यान रखें, आबो हवा का ध्यान रखें, वाता वरन का ध्यान रखें, हर बनाते समय भोजन में और खाते समय भोजन, यह कुछ सूत्र हैं जो बहुत आवश्चक हैं आपके लिए, मैं मानता हूँ, जो मैंने आपको पिछले एक 45 मिनिट या 30 मिनिट में जो रिपीट किये, जिनको मैं बहुत आवश्चक मानता हूँ, और इसमें से एक सूत्र छूट गया, जो बहुत आवश्चक आप, वो एकदम अमूली चीज है, वो अंदर ही जाए, तो अच्छा है, तो आप उठते ही पानी पीने का नियम बनाए, कितना पानी पी हैं, मैंने बताया था, अठारे से कम उम्र के जो बच्चे हैं, उनको लगबग डेल से दो गिलास, साथ से उपर के जो बुजर्ग है उनको भी डेल से दो गिलास, और आप जिस उम्र में हैं, अठारे से साथ, तो कम से कम तीन गिलास, पीने का तरीका वो ही है, सिप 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 करके पीना, और ये सुबह का पानी अकेला पानी है, जो बिना प्यास के भी पीना, जी, ये मुख्य नियम मैं मानता हूँ, आ पालन करें, आज से, कुछ ने तो शाय शुरू भी किया है, दो-तीन दिन से, जरूर पालन करें, हो सकता है कि छे महीने के बाद, आठ महीने के बाद, मेरी आपकी फिर मुलाकात हो, तब आप मुझे इसकी रिपोर्टिंग करें, रिपोर्टिंग करें, क्यों? मैं आप सब क बागवट्ट का चेला बनाना चाहता हूं मैं विनम्रता पूरवक कह रहा हूं मैं यह चाहता हूं कि जो ग्यान मैंने छे साल में लिया यह साल भर में आपके पास पूरा पहुंच जाए क्यों आप तो इसको अपने जीवन में पालन करके स्वस्त रही सकते हैं अपने परिव को दूर करने का काम करें वहीं मोक्ष का भागी है मने भागीदार हो सकता है तो मैं चाहता हूँ आप सब मेरे साथ मोक्ष में चलें वहां भी हम यहीं करेंगे तो आप अच्छे हो आएंगे देश भी अच्छा हो जाएगा यह कहकर मैं अब प्रश्णों की तरफ चल रहा हूं प्रश्ण मेरे पास भरपूर आ चुके हैं मैं कोशिश यह करूंगा कि जो प्रश्ण एक बार उत्तर आ गया उसको दुबारा नहीं दूँगा हो सकता किसी व्यक्ती ने वो प्र अब आ गए हैं तो क्या करें मैं इसका उत्तर पहले दे चुका हूं फिर दो रहा हूं आपको सबसे अच्छा आसान उपाए मैं बता रहा हूं वो यह जिनको भी डार्क सरकल हैं सबेरे उठें सबसे पहला जो आपका थूक है मूँ का लार है इसको आखों के नीचे लगा क भी ठीक कर सकते हैं खाज है खुजली है दाद है सोराइसिस है इचियोसिस है एकजीमा है हर जगे इसको एपलाई करें और हलकी हलकी मालिश करें कोई कहेगा कि बहुत ज़्यादा शरीर में है तो इतना तो थूक बनता ही नहीं है और पूरे शरीर पे लगाना पड़े तो ऐसी इस्तिती में आप मुझे व्यक्तिगत रूप से शाम को चार बजे मिलें मैं आपको एक ऐसी दवा बता दूँगा या लिखा दूँगा जो थूक भी बढ़ा देगी और आपकी शरीर की खाज खुजली दाग धब्बे सम मिटा देगे वो व्यक्तिगत है नीद पाई मैंने बताया था रात को गाय का घी हलका गरम करके दोनों नाक में डालके सोएं गाय का घी हलका गरम करके जब वो तरल हो जाए उतना ही गरम करें और एक एक बून दोनों नाक में डालें और हलके से खीचें ज्यादा तेज नहीं बस इतना इतना करेंगे अंदर चला जा सकता है तो हलका खीच कर छोड़ दें और सो जाएं बूल जाएं फिर नीद बहुत अच्छी आएगी खराटे बिल्कुल बंद हो जाएंगे स्नोरिंग बिल्कुल खतम हो जाएगी नीद के समय जो खराब खराब सपने आ रहे हैं वो सपने कभी आएंगे नहीं अच्छे ह खुल जाती है घी डालके सोएंगे तो रात को नीद कभी नहीं खुलेगे छे साड़े छे साथ गंटे के बाद ही खुल और बच्चों को तो जरूर करें इससे और एक फाइदा होगा इसमरण शक्ति बढ़ें ठीक है तो अब एक ही कागज पर यह तीन प्रशन थे तीन उत उत्तर दे दिए अब आगे जिस कागज में यह प्रशन आएंगे उत्तर नहीं दूँगा अभी है हाई ब्लड प्रेशर रक्त का उंचा दबाओ अस्थमा पेट की कबजी और इसमें भी फिर आ गया है तो चा कालापन वो में उत्तर दे चुका अब मैं आ जाता हूँ ब्लड प्रेशर हाई है वैसे तो ब्लड प्रेशर हाई और लो होना यह कालपनिक चीज है कभी बाद में चर्चा करूँगा लेकिन अगर आपके मन में बैठ गई है तो इतना ह भी बड़ी हुए अब रक्त में अमलता है तो अमलता को खतम करने के लिए चारी चीज खाएं चार चीज खाएं चार अब चार वाली चीज़ें क्या है सबसे अच्छी चार की चीज़ें मैं थी सबजी के रूप में भी और दाने के रूप मैं मैं थी दूसरी चार वाली च तीसरी चार वाली चीज है कोई भी ऐसा फल जिसमें रस नहीं है कोई भी ऐसा फल जिसमें रस नहीं है सेव ये चारिये है केला ये चारिये है अमरूद ये चारिये है कोई भी ऐसे फल याद रहेगा आपको जिसमें रस नहीं है ये सब चारिये है सबजियों में पालक चारिय है बैंगण छारी है ऑलू के बारे में कहते ना अमली है ना चारी है वह बीच का है तो जो सबजियान आपको चारी है और जो मसाले मने ओशादियां चारी इनका उपयोग करें तो अमलता अपने आप कम होगी तो ब्लड प्रेशर कम होगा तो ट्राइगलिसराइड कम होगा मोटापा भी कम होगा सब कुछ कम होगा आपका तो हमेशा याद रखें तो मैथी दाने का उप्योग मैंने बता दिया है पानी में डालके रात को छोड़ दें, सुबह उठकर दाना चबा के खाएं, पीछे से पानी पिये गाजर का उपयोग बता दिया कद्दू कस में घिसें गाजर ले लें वो कद्दू कस की गाजर को खा लें और चारिये चीज महती की सबजी रोज खाएं पालक की सबजी रोज खाएं हरे पत्ते की कोई भी सबजी चारिये होगी और फल जिसमें रस नहीं है वो सब चारिये हो बस याद इतना ही रखें तो आप अगर उपियोग करेंगे तो हाई ब्लड प्रेशर तो जाएगा ही उसके साथ ब्लड कॉलेस्टरोल कम रहेगा ट्राइगलिसराइड कम रहेगा मोटापा कम होगा पेट आपका कम होगा और उसके अंत में हर्ट अटेक आएगा नहीं ब्लॉकेज भी है तो निकल जाए और एक छारिये चीज में भूल गया बताना लॉकी दूदी सबजियों में सबसे ज़ जादा खाएं दूदी जादा खाएं और उसका रस भी पिएं कच्ची दूदी का तो और अच्छा है जितने भी हाई भी पी के मरीज हैं उनके अस्थमा अस्थमा भी जो एक बीमारी है ना वो वायू के प्रकोप की बीमारी है तो अस्थमा जादा है तो इसके लिए जो मै बहुत बार बोल चुका हूं फिर बोल रहा हूं दाल चीनी यह चारी है दाल चीनी का उप्योग करें शहद के साथ शहद चारी है तो दाल चीनी शहद शहद नहीं ले सकते तो गुड़ यह जो नारियल होता है ना नारियल मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक बात कही है और चारी है रस होते हुए भी तो यह चारी है अब यह क्यों है यह बाद का विशह तो आप अगर अस्थमा से शिकार हैं दमा के शिकार हैं तो नियमित रूप से नारियल खाईए हरा नारियल खाईए कच्चा नारियल जिसको कहा जाता है चबा चबा के खाये कितना खाये जी एक दिन में 50 ग्राम तक खा सकते हैं चबा चबा तो दालचीनी और गुड लिया और नारियल चबा के खाया तीन महिने के बाद आपका आस्थमा जड़ से खतम होगा वो 40 साल पुराना हो तो भी इसके बाद हाँ बाकी तो आँखों की है मुँ में चाले बहुत रहते हैं ये मुँ में चाले बहुत रहते हैं इसका माने पेट आपका साफ नहीं है बड़ी आँट आपकी कच्रे से भरी होई है तो मुँँ में चाले रहते हैं तो सुबह सुबह का जो मैंने नियम बता है ना पानी उठते ही पिये घूट घूट पिये तो चाले अपने आप खतम जैसे भड़ी आथ साफ हो जाएगी चाले कभी नहीं आए और अगर आपको ये करने के बाद भी चाले में आराम नहीं मिल तो आपको एक सरल आसान दवा बता देता हूं जो होमियोपैथी की दुकान में मिलती है जो बड़ी आथ को सबसे जल्दी से साफ कर देते उस दवा का नाम है बोरेक्स कि सुहागा सुहागा आप सब जानते ना सुहागा आथ को साफ करने वाली सबसे तीव्र दवा है पुटेंसी में या 200 पुटेंसी में इसके तीनी खुराक लेंगे तो जीवन भर के लिए छाले की बीमारी आपकी आएगी नहीं क्योंकि ये तुरंत बड़ी आथ को साफ करता है पानी करेगा धीरे-धीरे करें बोरेक्स तो एकी दिन में काम करता है लेकिन बागवट्ट जी कहते हैं ये एक ही दिन का चक्कर छोड़ना चाहिए तुरंत हर चीज का रिजल्ट मिल जाए वो कहते हैं जीवन में कोई भी चीज फास्ट ही नहीं हर चीज स्लो है तो कोशिश करिए पानी से ठीक करें और अगर आप बहुत परिशान है तब ही बोरेक्स का इस्तेमाल करें और ये दवा हमेशा पानी में डाल के लें एक बून डाल दें पानी में और उस पानी के तीन हिस्से करके उसको पी लें एक कप पानी हो आधा कप पानी हो चौथाई कप पानी हो अभी आगे का एक प्रश्न अच्छा गाएक मूत्र के बारे में मैंने आप से कहा था तो उस उस पर प्रशनाए है चार-पांच गोमूत्र सही गाय का है या उसको कोई बीमारी है किस तरह की प्रॉबलम हो सकती है अगर गोमूत्र सही नहीं है तो उस हाल में क्या करना चाहिए मैं आपको विनम्रता पूर्वक एक एक सबसे खराब जहर खिलाया उसका नाम है संखिया अंग्रेजी में कहते हैं आरसेनिक तो हमने गाय को दिया चारे में मिला कर दिया बहुत मामूली मात्रा में क्योंकि हम जानते हैं ज्यादा देंगे तो गाय मर जाएगी हमें यह देखना था कि यह थोड़ा थोड़ा जहर देते हैं तो उस पर असर क्या आता है तो छे साल जिस गाए पर हमने ये प्रयोग किया वो गाए अभी भी जीवित है अभी भी जीवित है और स्वस्त है तंदुरुस्त है हमने हर बार उसको संखिया दिया और हर दिन उसके मूत्र में टेस्ट किया आया के नहीं आया क्योंकि कि ऐसे कहते ना खाओ तो सब कुछ आने ही वाला मूत्र में और ब्लड में तो छे साल लगातार उसको संखिया खिलाने के बाद भी उसके मूत्र में एक दशमलब जीरो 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 में चले जाएं उतना भी संखिया कभी नहीं आया अदबुत है यह अब मुझे पुरानी बात इसमें जोड़नी है बहुत लोग कहते ना गाय के गले में शंकर भगवान का निवास है वो शाइश शंकर जी ने पी लिया शंकर जी तो मशूर है ना खराब से खराब जहर पीने के लिये तो शायद गले में शंकर जी है गाय के तो वही रुका और सच में हमने ये देखा इस में मैं एग्जिजरेशन नहीं कर रहा हूँ आप चाहें तो वो गाए कभी भी आके देख सकते हमने उसके गले के आसपास महसूस किया छे साल में एक ब्लू कलर का रिंग बन गया है ब्लू कलर का और वहां से ब्लड निकाला उसको टेस्ट किया तो उसमें पूरा संखिया है मने आरसनिक है गले के नीचे वो गया ही नहीं गले में ही रुख गया शंकर भगवान ने शायद रोक लिया तो आप बे खटके गाय का मूत्र पी लीजे आपके दिल में ऐसा लग रहा है वो कच्रा खा रही है आप चिंता मत करिए ये कच्रा जाएगा नहीं उसके मूत्र तक भगवान ने उसके शरीर में ऐसी व्याव करके रखी हुई है लेकिन अच्छा ये होगा आपके दिल और मन की तसली के लिए कि गाय अच्छा चारा खाती हो साफ सुत्रे वातावरण में रहती हो और नियमित घूमने के लिए जाती हो उसका मूत्र जरूर पी हैं वो सबसे ज्यादा लाबकारी तो है लेकिन कुछ मजबूरी आ गई मजबूरी से मतलब में समझाना चाहता हूँ आप एक ऐसी जगे रहते हैं जहां गाय कच्रा ही खाती हैं और आपको ऐसी कोई गाय मिली नहीं रही है जो शुद्द चारा खाती हो और बराबर घूमने जाती हो और साइड इफेक्ट है नहीं शरीर पता है किया करता है आपने मूत्र जाधा भी पी लिया तो यह शरीर 20 मिनट के बाद उसको पेशाब के साथ अपने आप ही निकाल लेता है रहने नहीं देता उतो थोड़ा जादा पे लिया यह खराब पी लिया उ निकली जाए जो कामका है उतना ही रह जाएगा अब गाय का ऐसा भगवान ने बनाया है इसलिए बागवट जी कहते हैं कि ये विशेश तरह का एक जानवर या प्राणी है जो भगवान ने बहुत सोच समझ के बना है तो गाय के बारे में इतना अच्छा अर्थराइटिस के लिए किसी ने पूछा है अर्थराइटिस के अब जितने भी प्रशनाएंगे उनका एक ही साथ ही उत्तर है कि अर्थराइटिस की समस्या अगर बहुत गंबीर है और डॉक्टर आपको कोई ये कह रहा है कि जी ऑपरेशन करा लो तो हाथ जोड़कर कहता हूँ ऑपरेशन तो कभी मत कराना क्योंकि आ प्रशल चार्टेट प्लेन भेजकर अमरीका से उस डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर रानावत और उसने दुनिया के सबसे अच्छे घुटने कप्स लाकर अटल जी को फिट किये हैं अटल जी को देख लीजे आप ले तो थोड़ा चल लेते थे अब तो चलना ही बंद हो सिर्व वील्चेयर पर ही रहते हैं और वो खुद कहते हैं कि मैं पहले से ज्यादा तकलीफ में हूँ तो आप मत करिये फिर आप बोलेंगे जी क्या करें डॉक्टर बोलता ऑपरेशन मत करें आप क्या करें अर्थराइटिस के लिए जो सबसे अच्छे कॉंबिनेशन बागबटी जी के हैं उनका उप्योग करिए उसके लिए सबसे अच्छा वो बोलते हैं चूना खाईए हाद रमलता बढ़े तो अर्फृ로इटिस होता है तो चूना खाएं खाने का तरीका मैंने बता दिया दही में चाच में पानी में जूस में और एक दिन में अर्फृराइटिस के पेशन्ट 2 ग्राम खा सकते हैं। स्वस्थ आदमी तो एक ही खाये चुना खाये मैथी दाना लीजिए चारी है और सबसे चारी चीज जो है वो है हार सिंगार का पेड़ हार सिंगार देखा है परिजात हार सिंगार छोटा सफेद रंग का एक फूल आता है और केसरिया डिंडी होती है सफेद फूल और केसरिया डिंडी बहुत तेज खुश्बू है रात को ही खिलता है रात रानी भी कुछ लोग कहते हैं हार सिंगार कहते हैं यह पेड़ के जो पत्ते हैं वो ब्रह्मांड में सबसे ज्यादा चारिये माने जाते हैं जो भी आउशदियां तो इसके पत्ते कहीं ले लेकर सबेरे खाली पेड़ पीजे मैंने यह देखा है गंबीर से गंबीर अर्थराइटिस पेशंट को हफते दस दिन में ही रिलीफ कर देता है तो यह कहीं भी मिल जाएं नहीं मिले तो हार सिंगार का पौधा गुडवांचरी में हैं तो आप थोड़े पौधे ज़्यादा तकलीफ दे रहा है लोगों सुगंदी तो आएगी नीद अच्छी देगा जहां आपका बेडरूम है उसके पीछे जरूर लगा लीजे और उसका पत्ता आपको अर्थराइटिस से मुक्ति देगा और दोनों तरह की अर्थराइटिस और ऑस्टियो दोनों ही ख खाई रहे हैं आप कहते हैं जी मन नहीं मानता स्वाद है और मुझ को लग गया है अब क्या तो इसका एक उपाय बता देता हूं आइस्क्रीम खाईए और पीछे से गरम पानी में घी मिलाके पी लीजी तो जो कुछ भी तकलीफ वो करने वाली है उससे आप बच जाएंगे ना खाएं तो सबसे अच्छा दालचीनी सोट का काड़ा ये लोग जरूर पियें जिनको अस्थमा है जिनको अर्थराइटिस है माने वायू के रोग है वो दालचीनी का काड़ा जरूर पियें गुड म मुंगफली और तिल जरूर खाएं भगवान की दी हुई तिल दुनिया की सबसे अद्बुत वस्तु है मैं तो आपको कहता हूं जिंदगी भर मोटापे से बचना है हर्ट अटैक से बचना है आपको अर्थराइटिस से बचना है तो रोज खाने के बाद तिल खाएं चबा अद्रास जैसे एरिया के लिए एसिडिटी कम करने के लिए क्या करें अमलिये चीज ना खाएं चारिये चीज ज्यादा खाएं एसिडिटी कम होगी और पानी घूट घूट पीएं एक डिड़ घंटे के बाद पीएं सुबह उठते ही पानी पीएं एसिडिटी सबसे पहले अच्छा है चीनी से बहुत अच्छा लेकिन गुड़ से थोड़ा कम अच्छा मिश्री चीनी की तुलना में तो बहुत अच्छी है और गुड़ से कुछ कम अच्छी है तो ची छोड़ रहे हैं तो मिश्री पर चले जाईए मिश्री छोड़ कर गुड़ पर आ जाई है एक कि किसी ने सवाल पूचा है कि आप कौन सी जगह पर पर्मानेंट मिलते हैं मैं पर्मानेंट कहीं नहीं मिलता लोग जो है ना मुझे कहते हैं कि राजीव दिक्षित रेल आश्रमी है माने हर दिन ज्यादा से ज्यादा मैं रेल में मिलता हूं तो पर्मानेंट मिलने के लिए एक mailbox चेक करता रहता हूं तो वो पता जो वरधा सेवाग्राम का है भारत पीठम 10 जोतवानी लेआउट सेवाग्राम रोड सेवाग्राम जिला वरधा महराश यह मेरा पर्मनेंट केंडर है वहाँ पत्र भेज सकते हैं फोन भी कर से वहाँ फोन कभी भी करें तो पता चल जाएग 03599422903599422903599 यह मेरा मोबाइल नंबर है और इमेल एड्रेस है आरे जे आई वी दी आई एकस आई टी एबी ए आरे जे आई वी डी आई एकस आई टी एबी ए एड़ दा रेट ओफ रीडिफ मेल डॉट कॉम और निरेंजन भाई प्रदीब भाई ये कभी भी आप इनको संपर करेंगे तो ये कहीं भी खोच के बताएंगे कि मैं कहा हूँ अभी मेरे पास एक प्रश्न है वो इस समय के विशय से तो नहीं जुड़ा लेकिन मैं जोड़ के जरूर उत्तर दे देता हूँ आजकल हमारे घरों में पेपसी कोक से भी ज्यादा नूडल्स खाया जा रहा है पेपसी कोक कम हुआ है पिछले दो तीन साल में अच्छा हुआ नूडल्स खाया जा रहा है तो नूडल्स के बारे में आपको एक जानकरी दे दूँ कि सबसे खराब वस्तू अगर खाने की कोई हो सकती है कच्छे में कच्रा तो वो यही है नूडल्स एक तो मेदे की है उपर से सड़ा हुआ है छे-साथ दिन मेदे को सड़ा के रखा जा है तब नूडल्स یार होता है सुवर के मास का रस सडा हुआ मैदा छेछे दिन पुराना उससे तयार हुआ है अब आप तह कर लो खाना है या नहीं खाना है एक प्रशन है जिसका उत्तर दे नहीं सकता किसीने का आज की सिक्षा बहुत बेकार है बैकल्पिक सिक्षा की बात बताई तो समय जादा है आप मुझे इमेल करिए मैं लंबा जवाब दूँगा गाय का गी कान नाक में डालने के लिए मैंने बोला था तो वो उत्तर दे चु बुनदग एक नाक में दूसरी बूनदग दूसरी नाक हाँ एक बहुत अच्छा सवाल है देनिक जीवन कौनसा नमक क्ाइं सबसे अच्छा सेंदा नमक खाएं और इसको याद ऐसे रखें पथर वाला नमक क्या कैंद्धर हएं यह समुद्र के पानी का नमक कम से कम खाएं आपको जो तकलीफ है ना ब्लड प्रेशर की, अर्थुराइटिस की, ये नमक बदलने से भी बहुत आराम दे देगी आप, तो सेधा ही नमक, किसी ने कहा है कि गोमूत्र अर्क लेने में पहले दिन खराब लगा, तीन दिन खराब लगेगा, तीन दिन, चौथे दिन से अच् लीजिए, किसी को प्रशन है कि दिन भर नीद आती रहती है, क्या करें, वैसे तो नीद आये तो अच्छा है, लेकिन दिन भर नीद आये तो अच्छा नहीं है, तो क्या करें, इसका मतलब ये है कि आपके शरीर में एक चार बहुत कम है, और ये वही चार है, जो आपको सब से ज़्यादा मिलता चूने से जिनको दिनबर नीद आती है वो चूना खाएं मठे में मिलाके चाच में मिलाके नारियल का तेल बालों में जरूर लगाएं किसी ने पूछा है लगाएं जरूर लगाएं नारियल का तेल आप खा भी सकते हैं क्योंकि आप चिन्नाई में रहते अगर आप पट्ना में रहेंगे तो नहीं खा सकते नारियल करते, चिन्ने में रहते हैं तो जरूर खासे, मालिश करना चाहें जरूर करें, डाइबिटीज के लिए क्या करें, डाइबिटीज का जो सबसे अच्छा उपाए मैंने बताया था, मैति दाना और त्रिफला चून, त्रिफला चून माने हर दे बहेडा आवला एक दो तीन अनुपात वाला त्रिफला चून एक चम्मच मैथी दाना एक चम्मच दोनों मिलाकर गरम पानी में रात को रख दें सवेरे उठकर इस पानी को पी लें और उसमें जो कुछ है चवाके खा लें तिन चार महीने नियमित करेंगे ब्लड शुगर नॉर्मल आने की पूरी संभावना है और नहीं आए तीन चार महीने में बलड शुगर नॉर्मल तो एक मुझे ईमेल जरूर करें या फोन करें शुगर खाना नहीं खाना चीनी बिल्कुल बन कर दीजे क्योंकि यही अकेली चीज़ है जो पच्चती नहीं आसानी से बाखी चीनी छोड़ कर कुछ मिखाए पत्री अगर है शरीर में और थाइराइट थाइराइट का सबसे अच्छा उपाय है धनिया पत्ता है ना धनिया पत्ता इसकी चट्नी गदनिया पत्ते की पत्छे की चतनी और जब तक धनिया मिल रहा है तो ये ह्रेपत्छे की चतनी धनिया मिलना बंद हो जाए जा कि यह धनिया जो है ना थाइराइड की सबसे अच्छी दवा मानिये जाती पत्री, पत्री जिसको भी है वो चूना कभी न खाएं ये याद रख, कहीं भी शरीर में पत्री है तो चूना कभी न खाएं तो फिर क्या खाएं? एक दवा है, पत्थर तोड़ दवा, क्या बोलते हैं आप उसको? पाखान बेद शोबाकान जी के यहां वो दवा है पाखान बेद कहीं भी मिल जाएगा तो आप इसका काड़ा बना के पिए यह जो पाखान बेद है ना इसका काड़ा पानी में डालके उबालके और यह दवा आसानी से होमियोपैथी में उपलब्द है और इसी दवा का होमियोपैथिक नाम है बर्बेरिस बर्बेरिस वल्गेरिस पाखान बेद का प्रटनीकल नाम है बर्बेरिस वल्गेरिस यह किसी भी होमियोपैथी की दुकान में मिलेगा वो पूछेगा कैसे दू तो कहना मदर टिंचर में दो ये कोई भी घर में रखिये आप बिलकुल निसंकोच इस्तेमाल करते हैं साइड इफेक्ट कुछ नहीं है इस दवा का बर्वेरिस वल्गेरिस मदर टिंचर ऐसा बोलिए तो ये हलके गुलाबी रंग की होगी डार्क कलर की भी हो सकती है इसकी दस-दस बूदें चोथाई कब पानी में डाल कर दिन में तीन-चार बार पिलाएं एक महीने सवा महीने में सारी पत्री तूटकर निकल जाए और नहीं तो पाखन बेद जो दवा मिले आयुरवेद की उसका काढ़ा बना के पंद्र बीस दिन ले ले काढ़ा जल्दी तोड़ता है पत्थर को बरवेर इसको समय जादा लगता है पानी में चूना मिला के पी सकते हैं जरूर पीजिए पत्री वाले नहीं दातों का दर्द दातों के दर्द की सबसे अच्छी दवा है लॉंग लॉंग इस्तेमाल करिए लॉंग का तेल इस्तेमाल करिए और दातों में दर्द हो ही नहीं तो थोड़ा थोड़ा चूना खाते रहे और दातों में दर्द हो ही नहीं तो दातुन करते रहे दंतमंजन करते रहे पेस्ट बंद कर देज़े हाँ अभी एक जरूरी प्रशनाया शराव और गुठका छोड़ने के लिए क्या करें जरूर आप इसको ध्यान से नोट कर लीज़े ये बहुत लोगों के काम शराव गुठका तंबाकू सिग्रेट और बीड़ी ये पांच बुराईया व्यसन के रूप में हमारे घरों में आई है और देश का सर्वनाश किया है इनके बचने के लिए बहुत अच्छा है संकल्प शक्ती से बचें तो अच्छा है बागवटी जी कहते हैं किसी भी व्यसन से बाहर आना हो तो संकल्प शक्ती के साथ आई है तो अच्छा है नहीं है संकल्प शक्ती तो दवा का उपकरी तो क उसका नाम है सद्रेंकों शराब से छूडाना है बाहर निकालना है उनको को और सोट जादा खिलवाइए रस पिलवाइए अद्रक का सोट का काड़ा बनाखे दीजिए गुर्मिलाके दे सकते सोट का काड़ा बनाखे और गौमूत्र पीने को बोलिए नियमित रूप से अगर आधा कब भी गोमुत्र पिया तो सवा मुने में शूट जाती है शराब जो पीते हैं बीड़ी सिगरेट जो पीते हैं उनके शरीर में एक केमिकल बढ़ जाता है उसका नाम है सलफर और सलफर को कम करने के लिए सलफर ही चाहिए और बाहर का सबसे अच्छा सलफर गोमूत्र में है सरदी जुकाम सरदी जुकाम जादा है बार बार है सबसे अच्छी दवा है आप अगर बच्चों के लिए ले रहे हैं तो कफ दूर करना है उनका कफ नाशक सबसे अच्छी दवा मैंने पहले दिन बताई थी शहद है बच्चों को गुड़ दीजिए जादा एक उनको चूना भी दे सकते हैं चूना कफ का भी नाश करता है वातका तो करता है यह कफ का भी करता है तो चूना दे सकते हैं गाय का घी नाक में डाल सकते हैं हल्दी जबरजस्त कफ नाशक है तो दूद में हल्दी मिला कर दीजिए और दूद हलदी थोड़ा घी मिलाएं तो और भी अच्छा कॉंबिनेशन हैं तो जिनको सरदी जो काम बार-बार होते हैं उसके लिए पित बढ़ा है तो क्या करें देशी गाय का घी खाईएं देशी गाय का घी गरम-गरम पानी में डालकर पिएं तो सब पित को शान्त और दूसरी चीज मैंने पहले बता दी है अजवाइन और काला नमक ये भी पित बढ़े तो शांत करेगा उसको एक मेरे पास डिफिकल्ट केस है ये मुझे व्यक्तिकत रूप से मिलें कोई एक महिला है उसकी लंबाई लगातार बढ़ रही है ये मुझे शाम को मिलें चार ब रखें पांच-छे दिन खूब खटा हो जाए हरा हरा हो जाए तो इसको बालों में मालिश करें एक घंटे के बाद बालों को शीका काई से धोएं हफते में एक दिन जरूर करें त्रिफला शहद और गुड के साथ सबसे अच्छा है गुड के साथ सुबह खाएं और दूसर को रेचक के रूप में लेना है मनें पेट साफ करें तो रात कोई खाएं सोने के पर हैं बहुत जादा च्छीके आती हैं नाक से पानी गिरता है थोड़े दिन चूना खिलाएं और गाय का घी नाक में डाले 15-20 दिन में च्छीकें भी बंदोंगी पानी गिरना भी बन केव केवड़ा डाला हुआ जल सिर्फ गर्मियों में मार्च अप्रेल माई जून बारिश जैसे शुरू हो केवड़ा वाला जल बंद कर दीजिए केवड़ा और एक होता है खस यह दोनों मिलाया हुआ जल गर्मियों में अर्जुन की छाल लेने का समय सबेरे का काढ़ा बनाकर दूद में नहीं तो पानी माई शक्कर नहीं मिलाएं उसमें गुड मिलाएं अर्जुन की छाल टॉनसिलाइटिस की रेमेडी टॉनसिल्स की सबसे अच्छी रेमेडी हल्दी हल्दी का दूद बच्चों को रात को पिलाएं टॉनसिल नहीं होगा पिपर्मेंट के बारे में किसी ने पूछा है आप शाम को चार बजे मिलें मैं थोड़ा विस्तार से बता दो यूरिक एसिड अगर शरीर में जमा है तो मैंने आपसे बार बार कहा है चारी ये चीज़ें जादा खाएं एसिड निकल जाएगा सबसे अच्छी चारी चीज गोमूत्र पी ले यूरिक एसिड एकदम साफ कर देता गोमूत्र लेकिन प्योर गोमूत्र उड़त की दाल दालों का राजा है बिल्कुल सही है लेकिन दही के साथ नहीं है खाली उड़त की दाल खाईए दालों का राजा है बिल्कुल सही बात है दही के साथ नहीं दही के साथ ये जहर है सुबह दूद पी सकते हैं मैंने मना किया है सुबह जूस पीना है दुपहर को छाच और रात को दूद लेकिन पीना ही है अगर तो आवले के साथ पीए ना पीएं तो अच्छा सुबह का दूद ही पीना है तो आवले के साथ मोटापा कम करने के लिए उपाए बता दीजे आप लिख लीजे इसको नहीं तो याद करने जिनको भी मोटापा कम करना उनको छारी चीजें ज्यादा खानी है तो मैंने आप से का गाजर खाईए गाजर नहीं खा सकते दूदी खाईए अब खाएं कैसे गाजर को कद्दू कस्में गिसिए और उसके ल भरके खा लिजये तीन महिने लगातार खाई फिर अगले तीन महिने इसको बैलेंस करने के लिए आवला खा लीजय आवला दो तीन आवला रोज मुरब्बे के रूप मे या फिर तीन महिने आवला हुआ फिर वापस इस गाजर और इसपे आजाएए तो साल बर अगर आप करेंगे तो बहुत आराम से एक तिहाई वजन तो आपका घटी जाएगा हो सकता है किसी का आधा भी हो जाए human urine के बारे में आपने पूचा मैंने पहले ही बता अगर आप शाकाहरी हैं तो अपने मूत्र का भी इस्तेमाल कर सकते लेकिन गो मूत्र उससे हमेशा बहतर है बच्चे पेशाब करते हैं बिस्तर में इसके लिए क्या करना खजूर खिलाई खजूर छोटे चोटे टुकड़े काटकर बच्चों को खजूर दूद में डालकर चोटे चोटे टुकड़े दूद में डालकर उबालिए खूब उबल जाए फिर वो दूद पिलाई है खज करें रात को त्रिफला चून खाके सो जाएं नहीं तो दूद में घी मिलाकर पी लीजे यह सबसे अच्छा है दूद में घी मिलाकर रात को सोने से पहले पीएं तो सबेरे संडास बहुत आसानी से उतरती है और सबसे कम समय में पेट साफ होता है नहीं तो त्रिफला भी ले सकते तीन महीने देखिए एक नियम हमेशा याद रखिए जो मैं बार बार कर लगातार कोई भी दवा आयुर्वेद की तीन महीने से जादा मत खा दीजे फिर ये नियम बहुत जरूरी है नहीं तो तकलीफ बहुत दूसरी भी हो सकते पिट की हड़ी में दर्द है चूना चूना खाई है बच्चों को खासी की अलर्जी अगर है तो नियमित रूप से मैंने कहा ना ऐसी चीजें दीजे कफ नाशक है सूट है पान का पत्त है शहद है गुड है ये सभी कफ नाशक हैं कितनी उम्र के बच्चों को त्रिफला दिया जा सकता है अगर चोटे बच्चे थैंद तो त्रिफला ना देकर आवला दीजे Case और प्रिफला देने का समय अगर शुरू कर रहे हैं बच्चों को तो थोड़ा तीन चार साल हो जा होता है आझा कि बहुत अधिक उम्र में गुतनों का दर्द कमर का दर्द तरीका में ने वही बताया चूना सबसे अच्छा अर्थ्राइटिस के लिए गुतनों के दर एड़ी का दर्द और कोहनी का दर्द तो ऐसे ही मिट जाएगा जब पानी गूट-गूट पीने लगेगा जल्दी भूल जाएं इसमरण शक्ती कम हो गाय का घी नाक में डालना सोते समय नीद जल्दी ना आये तो क्या करना गाय का घी नाक में डालके सोना हाँ एक बहुत इंट्रेस्टिंग प्रश्णा आया वह पहले दिन का जो मेरा व्याख्यान था कि फ्रीज का क्या करें तो मैंने तो बोला था कि यह बंद करते हैं अगर आपका दिल नहीं मानता बंद करने के लिए क्योंकि मैंने का ना हिंदुस्तानियों में एक बुरी आदत है कच्रे को एकठा करने के घर में डिब्बे डिब्बी इतने से एकठे रहते हैं तू पढ़े रहते हैं फेकते नहीं हमें हमेशा यह सोचते हैं कभी काम आएंगे कभी काम आएंगे तो यह चकर घुज गया अब पता नहीं यह अंग्रिजों के समय से आया या पुराना तो rage भी वह है तो एक मैंने या किसी प्रिज्ट ने सवाल ये लिखके भेजा है कि फ्रिज में से हमने सब्जी निकाल के 48 मिनिट रख दी तो अब उपियोग कर सकते हैं हां कर सकते हैं उसको शायद ये बात अच्छे से समझ में आई वो 48 मिनिट का जो किस्सा मैंने बताया ना तो वो चाहती नहीं है कि फ्रिज बाहर जाए किसी तरह इसका उपियोग होता रहे तो ये मजबूरी का खेल है लेकिन कर लीजे कि आप कुछ भी जो रखा है फ्रिज में अगर उसको पकाना चाहते हैं खाना चाहते हैं तो निकाल के 48 मिनिट रख दीजे फिर उसका उपियोग कर लीजे सब्जी के रूप मे नहीं तो एक चीज मत करिये कभी भी कोई भी चीज एक बार गरम करके आपने फ्रिज में तो दुबारा गरम मत करें वो दूद हो या सब्जी हो या दाल हो करिये ही मत क्या गरना निकाल के रख दीजे 48-50 मिनिट रखी रहे वो अपने आप थोड़ी गरम हो जाएगी प्रक चटनी भी फ्रिज में से निकाल के रख के खाये दही भी फ्रिज में दही रख देते हैं 48-50 मिनिट रखा रहने दीजिए फिर आप उसका उप्योग करिये तुरंत निकाल के और चाज बना के वो बिलकुल मत करें मेवा खाना चाहिए के नहीं सुका मेवा जरूर खाये ड्राइफ फ्रूट्स आप जरूर खाये लेकिन जो ड्राइफ फ्रूट्स आपके लिए अनकूल है आप जहां रहते हैं वहां के हिसाब से मैं कह रहा हूं सबसे अच्छा बदाम आपके अनकूल है आपके अनकूल का मुनक्का, किशमिश, किशमिश और मुनक्के में थोड़ा अंतर है, बड़ी किशमिश को मुनक्का, तो मुनक्का और किशमिश यह आपके बहुत अनकूल है, बादाम आपके बहुत अनकूल है, मखाना, मखाना 50-50 है, ज्यादा अनकूल तो बिहार, उत्तर प्रदेश वालों को है और थोड़ा चले तो जारखंड वालों को आपके लिए 50-50 ना बहुत प्रतिकूल है ना बहुत अनकूल है बीच का है और बाकी जो अखरोट वगेरा है यह आपके अनकूल नहीं अखरोट खाना चाहिए हमेशा ठंड में रहने वाले लोगों को आपके लिए अखरोट बिलकूल नहीं और ड्राइफ रूट्स क्या खाते हैं आप चिरोंजी चिरोंजी क्या कहते हैं उसको जो चिरोंजी है वो आपके लिए अनकूल है चिन्ने के आसपास के लोगों के लिए अनकूल है वो आप खा सकते हैं और ड्राइफ रूट शाहिद इसके आगे हैं हाँ क केसर केसर अगर आप खाएं वैसे तो आशदी है ड्राइफ रूट नहीं लेकिन ये तीन महीने के आगे नहीं खा सकते नवंबर दिसंबर जन्वरी और दूद में मिला कि मिश्री पिस्ता पिस्ता फिफ्टी फिफ्टी है अंजीर बहुत अनकूल है सिर्फ एक ही किसम के उनके लिए अंजीर बहुत फाइदे की है लेकिन जिनको पहले से ही ताकत है वो ना खाएं से चेंदारू क्या होता है एप्रिकॉट आपके लिए ठीक है आप खा सकते हैं एक सुझाव है प्रश्ण नहीं है और वो सुझाव मुझे सुईकार है वो ये कहते हैं कि आप चल व्यवस्था या अभियान या ये बातें या ये ग्यान सतत निरंतर चलता रहे इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एड़िस्मेंट हो जाए तो बहुत अच्छा मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो हां और बाबुजी बोलेंगे वैसे मेरा ऐसा कहना है जो मैंने सीखा वो आप सीख लो उतना ही सीख लो जितना मेरे पास है फिर आप उससे आगे भी सीख सकते हैं और ये दूसरों को सिखाते जाएं तो नियमित रूप से ऐसी व्यवस्था अगर आप सम मिलके करें मुझे सुईका रहे सुबह का पानी तामे क के बरतन का पी सकते हैं जिनको कबजियत की बहुत तकलीफ है लेकिन शरीर में तावा ज्यादा हो तो वो नहीं पीएं लेकिन सबसे अच्छा जो सम पानी माना जाता है इसमें आपको कुछ सोचना ही नहीं पड़ेगा साधा बरतन का मने यो पीतल के उसमें रखा हुआ या तावा बहुत ज्यादा सुचालक है एक होता कंडेक्टर और एक बैड कंडेक्टर तावा सबसे बड़ा कंडेक्टर है और लकडी सबसे बड़ा बैड कंडेक्टर है तो अगर आपने तावा पिया मने तो अर्थ के साथ जो कॉंटेक्ट है ना नंगे पाउं तो वो कतम कर करेगा आपको इसलिए पाउं में चपल रहें लकड़ी के पट्टे पर खड़े रहें प्लास्टिक की चपल पहनके हो रबर की चपल पहनके हो तभी तावे के बरतन का पानी पीना चाहिए केन वाटर बहुत लोग आजकल केन वाटर पी रहें ऐसा प्रशना है तो यह क्या अच्छा है बिल्कुल अच्छा नहीं तो आप बोलें पिर क्या करें आपके घर जो पानी आ रहा है टेप वाटर इसको खूब अच्छे से उबाल लें उबाल कर इसको रख लें फिर उसी को पी हैं यह केन वाटर से हजार गुना अच्छा है क्रें वाटर पता ही क्या है यह पानी को शुद्ध करने के लिए ब्लीचिंग करते हैं उसके उस ब्लीचिंग में क्लोरीन इस्तेमाल होता है और वो फिर शरीर में जाए तो बहुत खराब और केन वाटर का टेस्ट सादा पानी से बिल्कुल अलग होता है तो केन वाटर से हजार गुना अच्छा है टेप वाटर लेकिन उबाल कर रखा गया है हां एक सवाल आ गया है जो अब तक किसी ने नहीं पूछा शायद आपको पूछने के लिए मन में तो होगा लेकिन आपने क्यों नहीं पूछा करिए एक आयुर्वेद की दवा इस्तेमाल करिए उसका नाम है शतावरी शतावरी कहीं भी मिलती है आयुर्वेद की दुकान शतावरी चून के रूप में ले लीजे इस शतावरी चून को दूद में मिला लीजे और रात को जरूर पीजिए दूद हलका गरम रहे और शता जिनको भी वाइट डिस्चार्ज की समस्या है शताव और दूसरी कि जब भी मैंसीस पीरियड आता है बहुत दर्द होता है तकलीफ होती है इचिंग बहुत होती है तरह तरह की खुजलियां होती है शरीर में गुस्सा बहुत आता है चुल चड़ाफन बगरा बगरा तो आप आपका जब भी मैंसीस पीरियड होता है तो आपके शरीर में वायू बहुत बढ़ी हुई है पित भी थोड़ा बढ़ा हुआ रहता है इसका बहुत आसान उपाय में बता देता हूं बागवट जी का है मेरा नहीं वो यह कहते हैं कि मैंसीस पीरियड में सब कुछ ठीक रहे समय से आए समय से जाए जाए जादा रक्त ना निकले और कम भी ना हो इस सब चीज ठीक रखे के लिए गरम गरम पानी में जो इतना गरम हो जैसे चाय होती है घी मिला के पिये गरम गरम पानी में खूब गरम पानी में गाय का घी आपके घर है तो बहुत अच नहीं तो कोई भैसका भी चलेगा एक चमबच मिलाएं आदा गिलास खूब गरम पानी खौलता हुआ घी मिला दें थोड़ा पीने लाइक हो जाए उतनी देर रखे फिर उसको चुस्किया ले ले कर पिए अगर आपका मासिक पांच दिन चलता है चार दिन चार तीन दिन दिन से मतलब नहीं जितने दिन चलता है उतने दिन कितनी बार पी सकते हैं दिन में दो या तीन बार पी सकते हैं तो अगर आपने ये शुरू किया तो सब कुछ आपका नॉर्मल हो जाएगा सब कुछ मैंनोरेजिया है तो ठीक होगा मैंटुरेजिया तो ठीक होगा सब सब ठीक हो जाएगा मैं जादा नहीं कहना चाहता आप सब समझदा है हर चीज आपकी दुरुस्त और तंदुरुस्त रहे discharge white है तो शतावरी लेना है और पानी में घी मिला के किसी भी दूसरी problem के लिए ये घी पानी menses period में ही पिये इसको ध्यान से सुने मेवा से weight बढ़ता है काजू को छोड़कर किसी भी मेवा से weight नहीं बढ़ता काजू ही है जो वजन बढ़ता है बाकि कोई भी सुखा मेवा वजन नहीं बढ़ता मूँ से बद्बू आती है तो समझ लो पेट साफ नहीं है तो रात को त्रिफला खाके सो नहीं तो दूद और घी मिला के पियो सुखे उठते ही पानी पीलो मूँ की बद्बू बन हाथ पर सुननो हो जाते मतलब चूना खाते रही है हाँ अब ये एक सवाल ऐसा है कि चूने से जीब फट जाती है तो आप चूना अगर सीधे जीब पे खाएंगे तो फटेगी पानी में डाल कर खाएंगे कभी जीब न कंपोनेंट्स बताइए वो किताब में पूरा है आप पढ़ लीजें टीवी पेशेंट है ट्यूबर कलोसिस तो आप जरूर उनको गोमूत्र पिलाएं अगर खाली गोमूत्र शुद्ध गोमूत्र अरक नहीं खाली गोमूत्र आपने पिला दिया तो तीन से चार महीने में टीवी जड़ से ठीक होती है दही में या तो छाच में या तो पानी में नहीं तो पान में चूना ये पान में जो खाते हैं वो ही है और पांच मिनट रुकिये मैंने मेरा कंक्लूड किया है लेकिन ये आज के लिए है जिंदगी के लिए ये कंक्लूजन नहीं है ये तो रा प्रदीब भाई भी चाहे तो करें बहनों और भाईयों सबसे पहली बात है कि ये साथ दिन में ये आठ्वा दिन है इनका समान का इन्होंने सवों का प्यास इतना बढ़ा दिया है कि ये प्यास अभी जल्दी बुझने वाली नहीं है इस प्यास को बुझाने के लिए राजी भाई को हम जब बुलाएंगे तो भी हाना पड़ेगा क्योंकि आपने सुत्र भी बहुत थोड़ा बताया है और किसी का बिसलेशन आप ठीक से नहीं कर सके हैं एक एक बिसे पर अगर आप केवल एक ही बिसे पर एक ही सुत्र में एक दिन बोलें तो आप इनको अम्रित घोल करके पिला देंगे दूसरी बात और कुछ नहीं है इतना ही कहना है कि डॉंगडे महराज ने एक दफ़े हमको हमारे नाना लाल भट के सामने एक चीज़ कहा था और नाना भात हर दिन भागबत करते थे कोई आवे नहीं आवे पत्ति सुनते थी गुजराती का था और धरा बाही हिंदी में बर्त पर देते थे उनके इतना प्रैक्टिस हो गया था श्यक्रमार पर चुके थे तो उन्होंने कहा था डॉंग्रे महराज कि कोई आया और वो भागबत सुनता था और उसके बच्चे को लेके आता था एक दिन बोला कि मैं छुट्टी पर जा रहा हूं दो दिन के लिए नहीं आऊंगा बोला आप नहीं आएंगा आपने पुत्र को भेज दीजे नहीं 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 उनको नहीं भेजूँगा क्यों भाई तो मैं आपके सुनकर जाता हूं तो जैसे हमारे सर्ट के उपर में गर्दा या धूला पड़ जाता है तो जटक देता और ये स्वास के पती है अगर जीएं तो दुख से क्यों जीएं सुख से जीएं आप जो कुछ भी कर रहे हैं कमाते हैं करते हैं खाते हैं पीते हैं के बल सुख और सांती के लिए लेकिन आप भूल जाते हैं कि आपकी जो साधन है आप करने की तरीका है जो आपको मालूम नई है मेरे जैसे जो 80 साल के हो रहे हैं मुझे इतना ग्यानी नहीं था किस तरह पानी पीना किस तरह खाना और आप लोगों में कितने कोई ग्यान थैं मुझे पता नहीं हो सकता है इस आप ग्यानी होंगे लेकिन याद रखिए इंटना विशलेशन किया है एक सब्ट का भी बहुत कम विस्लिशन किया है समय के अभाब में सबसे बड़ी बात है कि इतना बज़े जाना है इनको और का दस बज़े इनका अराधना भवन में कार्शकरम है इसके बाद इनका कार्शकरम भर दिनके लिए है और आप ताजूब करिएगा कि यह जैसे सुई कि यह सुई चलत बढ़ जाता है हमारा हमारे हमारे पटवारी भाई कहते थे जितना दान दोगे उतना तुम्हारा जो भड़ा हुआ कटोड़ा है जितना चलकेगा उतना ही पर कटोड़ा वरेगा हमारे यह हैं जितना यह देते हैं उससे ज़्यादा इनके पास आ रहा है और हम बहुत सुक पुर्गुजार हैं राजी भाय का जो इन्होंने पहली बार एक तो पहली बार ये पढ़ करके छे साल से अध्यन करने के बाद इन्होंने कहीं नहीं जिस तरह आजादी बचा अंदोलन के लिए आए और आपको ताजुब होगा कि एक दिन के हमारे नोटिस में हाल खचा खच फड़ जाता था आज यहां कल वहां परसों वहां यह चलता रहा और बड़े सक्सेस सक्सेस्पूर रहा है इनका वह कार्ज करम और उस तक की जातरा आज पहले बार इन्होंने छे महिना पहले बोला कि हमने इतना अध्यन किया है अगर आप चाहें तो उसका उप्योग कर सक करते हैं हमारे परदी भाई तुरत बोला कि नहीं तो फिर आ जाईए और बहुत इसके साथ एक दिन पहले तक परदीव भाई और परदीव के जितने दोस्त हैं यह मैं बिजेग फैमिली सजन राज और रमेश जी और यह जितने भी हमारी मेंबर्स हैं मिलाब जी होगे रह इन लोगोंने कहा कि कल क्या होगा अरे भाई यें काम करो सब आद्मी दस बीसमीश आदमी को पकड़ के लाओ ये इनका आज इनका भ्याख्यान है मुझे लेकिन विश्वास था हमेंका कहता था राजी भाय आएंगे एक दफे सुनेंगे लोग तो खुद चा जाएंगे इसको बेला और आप देख रहे हैं कि किसी दिन ये हौल का एक शित खाली नहीं रहता है बलके कुर्ची नहीं है तो बहार से सुनते हैं ये राजी भाय है और पहली वार इन्होंने इसको चाकिया और मुझे अब इनको कहना है और देखेंगे यह कि आफ यह हर स्टेट में हर गौहर डिस्टिक में ना को बूलाएंगे इसकुल नहीं के लिए क्यों आज सबसे ज़राज़ोरी है और स्वास्ती लोगों का धिन दिन जा रहा है दूसरी बात एक और है कि ये एक बात हमेशा रखे आना जाना सब इनके अपने तल्रह हैं किसी से कोई demand कहीं नहीं करते हैं आज साथ दिन से मीरे साथ हैं कभी आमादावाइज से कभी राजकोड से कभी मदप इस से कभी दिली से कभी यहाँ से कभी वहाँ से कि हम ने देखा और कहा कि हां उस रोज तो जहां हैं वहां से फिर जाएंगा गाएंगे जैसे कल दो भासन था इनका बंबई में एक तो था सब्जी बाले का जो रिलाइंस चला रहा है इस सब का आपको ताज्यूब होगा कि वडाला में सब्जी मार्केट में दस हजारा और को किस को नहीं आने नहीं दूगा और वो कहता है राजी भाय को कि राजी भाय आप नहीं बदलेंगे आप हमारा परसिडेंट बन जाईए चेर्मेन बन जाईए बड़ी इन्हों ने कहा भाई मैं तो सब्जी वाला नहीं हूँ यह नहीं नहीं किसी और को अपने में से बना लो ब हमारे सरीर को स्वस्थे स्वथ बना सकते हैं और इनके चीरायू हम सती करेंगे क्योंकि सतायू नहीं कहेंगे क्योंकि गांधी जी को बिनवा जी ने पत्र लिखा उनके जन दिन पर कि आप सताई हों उन्होंने तुट रिपीट टेलिग्राम दिया हम तो सबस्वा साल क्योंकि इन में सब कुछ है और कभी न तो सिर्में दर्द देखा मैंने जब कभी देखा इतना हेक्तिक होते वे इतना पंचित कभी उद्वेलित नहीं हो देखा कभी गुस्त देखा कभी कुछ में बैठा हूं क्वेस्टन की आंसर वो कर रहे हैं और हम करने आपको दस और इसी तरह अपने अमरित को घोल घोल के कि अब चन्न वासी नहीं हमारे भारत वास्याओदे सब को फिलाते रहें और सब को सुखी रखें इसके साथ मेरी हार मेरी बेटे के जैसे हैं मैं इनको हमेशा आशिरवात देया हूं हमेशा देता रहूंगा और यह वही काम करें चुक्त Girls अपने लिए जिता है एक दफह जैपरकात जीने हमका को यह सवर काम नहीं होगा उन्होंने अगर तब कुट्ते बनोगे लगा तो कुट़ है मनुस दूसरे के लिए जीता है तो हमारे लाजिफ भाएन जो दूसरे के लिए ही जीते हैं ।ो किसाधन अच्छी C. तो आपका साध्य वो भी खराब हो जाएगा इसलिए साधन के लिए कितना बार कह चुका है और मैं तो इसका प्रतक्ष प्रमान मानता हूं मैं इनका गवाह हूं इन्होंने कभी एक पैसा कहा नहीं सोफा कांजी हमको देजिए कड़ा देजिए कभी नहीं और यह जो खादी दूधी जितना आता है यही इसी से जो आता है यह से जैपरकास को किसी ने सवा या बंबई में सवाल लाक रुपय हर महिना देंगे क्यों तो आपके वहां पर खाने पीने काने मेरा ओफिस तो कोई और चला रहा है इसलिए खाने खाने पीने का मैं पैसा जब आपके होंगा अपना पैसा तो कहां से आते हैं हमदाव लिक्ति में से जो रॉयलिटी आता है उसे के बीच में हम खाते ही रहते हैं दूसरे पैसा नहीं खाएंगे यह हैं मारे राजिव भाई आदर्स अगर जतना कूट-कूट के इन में भड़ा हुआ है देश भक्ती लोगों के लिए उनकी कूट के भड़ाया है कि किस तरह मनशुखी रहें किस तरह देश स्वस्थ हो किस तरह दे की राजनितिक बदले उसमें एक बाद यार रखेगा अभी यह बंबे अधिया अमेरिका जाने वाले हैं उक्राना नहीं वह एक ड़कूमेंट मिल गया तो मद्रास में ह हम लोगों को कहेंगे और यहीं से यह बंब फोड़ेंगे बंब यह कौन बंब है ऐसा बंब है जो कि सांती लाएगा लोगों को सिखाएगा कि हम कहां थे हमारे हमारे यह पॉलिटिशियों ने हमको कहां रखता है अगर वो अगर चुप हो गए अगर इनको अच्छा ड़क यह लोग चले जाएंगे आप इनके साथ माई तोरह मिनट के लिए आप कियेगा चुको कि प्रफुल भाई जितना हमको मदद दिया है दूसरे कहने पर कि आप जैसे एक बज़े से पांच बज़ेते हैं को देखने का समय है और पांच बज़े के बल्द में सारे पांच सब 2 कभी सवाज कभी साथ कवी सट तो यह तो देखते हैं तो बहुत अच्छी तरह देखते हैं जब तक सुनेंगे ठीक से नहीं। तक जवाब नहीं देंगा, तो समय बहुत हो जाता है, और समय पार कर जाता है, तो दूसरे को जुलूम दिये रहते हैं, वो उनको कुझेरता है, उनको करता है, आप क्यों नहीं, तो परफुल भाई, इस सब के समावेस में हमारे साथ, जो हम लोगों को साथ दिया, और जिस् आप सिटेंस आके दे चुके हैं, अब आप सेक्रेटरी साहब हैं, और हड़ एक शरीर का तले वर एक हैं, लेकिन आप जो हैं, तो आप हिर रहे हैं, आप आईए इस संसा की दीजिए उनको आसरवाद, अब ये सबह सवाबन की और जा रही है,